Hello you all and I welcome you back to your own YouTube channel that is Zenipex Education. Friends, हम पिछले वीडियो में आ, बात कर रहे थे सल्तनत काल की, जो कि हिस्ट्री सेक्शन हमारा UPSSSC series का जो चल रहा है उसमें हम थे और तीन हम पार्ट इसके बना चुके हैं और ये चौथा वीडियो है इस सीरीज़ का। ओके, तो सल्तनत काल तक हम कवर कर चुके थे, अब हम आगे चल रहे हैं मुग़ल साम्राज्य से। ओके, मुग़ल साम्राज्य शुरू कर रहे हैं हम इस वीडियो में। तो जैसे कि आप जानते हैं, मुग़ल साम्राज्य की स्थापना जो कि बाबर ने की। ओके, बाबर ने की और बाबर का जो मूल स्थान था वैसे वो फरगना था। फरगना का ये सुल्तान था, वहाँ का राजा था। लेकिन फरगना के हालात ऐसे हुए कि इसको वहाँ से हटना पड़ा, भागना पड़ा। ओके, शक्तिशाली उज़्बेक जो लोग थे उन्होंने इसको वहाँ से एक्सपेल कर दिया, वहाँ से निकाल दिया। इसने कई बार उसको वापस हासिल करने की कोशिश की और टेम्पोरेरीली हासिल किया भी, लेकिन फाइनली वो उस पर कब्जा नहीं कर पाया और उज़्बेकों के हाथ पूरी तरह से वो चला गया। ओके, तो इसीलिए ये इसने फिर ऑप्शंस तलाशने शुरू किए और ये अफ़गानिस्तान में एक लंबे समय तक रहा और उसके बाद जब इसको अनुकूल हालात लगे तो इसने इंडिया की तरफ कूच किया। जिस युद्ध के द्वारा इसने भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना की वो था पानीपत का फर्स्ट युद्ध, जिसको हम पिछले वीडियो में कवर कर चुके हैं। ओके, इब्राहिम लोदी को इसने हराया और युद्ध भूमि में ही उसको मार दिया गया। ओके, अगर हम बाबर की बैकग्राउंड की बात करें तो बाबर के खून में मध्य एशिया के दो महान विजेताओं का खून मिला हुआ था, चंगेज़ खान और तैमूर। ओके, जहां चंगेज़ खान उसकी माँ की तरफ से रिश्तेदार लगता था, उसकी माँ की रिश्तेदारी में था और ननिहाल से था वो, वहीं तैमूर उसके पिता के वंश से था। ओके, तैमूर की पांचवी पीढ़ी थी और ऐसे ही नवीं दसवीं पीढ़ी चंगेज़ खान की तरफ से थी उसकी। तो इस तरह से दोनों ही पीढ़ियों से वो रिलेटेड था, दोनों ही महान वंशों से वो रिलेटेड था। इसने पानीपत के युद्ध में जो विशेषकर दो टेक्निक्स का इस्तेमाल किया, जिसके द्वारा इसने अपनी छोटी सी सेना लेकर के इब्राहिम लोदी की कंपैरेटिवली काफ़ी बड़ी सेना को हराया। माना जाता है कि एक लाख प्लस में सेना थी इब्राहिम लोदी की। ओके, और इसके पास सिर्फ बारह हज़ार सेना थी, लेकिन तब भी इसने उसको हरा दिया। उसकी वजह, सबसे पहली वजह तो ये कि जहां बाबर एक सीजन कैंपेनर था, एक सीजन लड़ाका था, वो लगातार युद्ध लड़ता था और बहुत ही एक्सपीरियंस था, सेम वैसे ही उसके जो सैनिक थे वो भी प्रोफेशनल लड़ाके थे।
वहीं इब्राहिम लोदी कहीं ना कहीं जो एक्सपीरियंस था उसमें बहुत लैक करता था, उसके पास वो एक्सपीरियंस कहीं तक भी नहीं था और इसी तरह से उसकी सेना में अनुशासन की बहुत कमी थी, बहुत ढुलमुल रवैया रहता था उसका। ओके, तो इन चीज़ों की वजह से तो हार आई, साथ ही साथ दो बहुत ही खास टेक्निक्स लेकर के आया ये, जो कि इसने अपनी हार में सीखी थी स्पेशली। देखिए, इसीलिए कहा जाता है कि आप अगर आपके अंदर सीखने की क्षमता है तो आपको सारे हालात कुछ ना कुछ सिखाते हैं। जहाँ लगता है कि आपके साथ सब कुछ गलत हो रहा है, वहाँ भी कुछ ना कुछ अच्छा होता है। जिन उज़्बेकों से ये लगातार लड़ लड़ के हारा, उनसे बाकी कुछ तो नहीं सीख पाया, लेकिन कम से कम इसने तुलगमा पद्धति तो सीख ही ली। ओके, तुलगमा पद्धति एक बहुत ही सिंपल सी टेक्निक है। इसमें क्या करते हैं कि सामने सैनिक को जो अपोजिट होते हैं उनकी सेना को बीच में ले लिया जाता है। ये मान लीजिए कि ये अपोजिशन वाली सेना है जो आपके सामने है। ओके, अपोजिशन वाली सेना है और आपके पास जो सेना है आप उसको राइट और लेफ्ट दो विंग्स में बांटते हो और एक आपका जो राइट है वो इस तरह से आता है आगे और ऐसे ही लेफ्ट वाला आगे बढ़ जाता है और इस सेना को दोनों तरफ से घेर लिया जाता है, यानी इसको भागने का अब रास्ता दाएँ बाएँ कहीं नहीं बचता, ये ज़्यादा से ज़्यादा पीछे को भाग सकते हैं। ओके, और यहाँ सामने आपकी तोपें हैं, सामने आपकी तोपें हैं और इनसे फिर लगातार इन पे भयंकर गोलाबारी की जाती है। अपने सैनिकों को पहले ही समझा दिया जाता है कि आपको अंदर नहीं आना, आपको थोड़ा डिस्टेंस पे ही रहना है और तोपें जो हैं वो सेंटर में हमला जारी रखेंगी। तो इस तरह से बुरी तरह से भगदड़ मच जाती थी सेना में, अपोजिशन वाली में। तो तुलगमा पद्धति ये इसने यहाँ पे इस्तेमाल की। दूसरी चीज़ इसने उस्मानी पद्धति अपनाई तोपों को लगाने के लिए। ओके, तोपों को लगाने में क्या होता था कि जैसे तोपें आपकी लगी हुई हैं, मान लीजिए ये तोप लगी हुई है, जैसे जैसे ये तोप लगी हुई है, तो ये अगर ओपन में होता था मान लीजिए, तो क्या होता था कि अपोजिशन वाले जो तीरंदाज होते थे स्पेशली, वो इनके जो तोपों को चलाने वाले लोग होते थे उनको निशाना बनाते थे, और अगर तोप को चलाने वाला ही मर गया तो फिर आ, फिर कहानी ख़राब हो जाती थी। ओके, तोप ही तोपों को ऑपरेट ही नहीं कर पाते थे फिर। तो ऐसा ना हो इसके लिए ये करता था कि जो तोप है, ये तोप लगी हुई है, इसके बराबर से यहाँ एक गाड़ी खड़ी कर दी, बैलगाड़ी, और ऐसे ही इधर भी बैलगाड़ी खड़ी कर दी। ओके, ऐसे फिर यहाँ बीच में तोप लगा दी और फिर से इधर बैलगाड़ी खड़ी कर दी, और इन बैलगाड़ियों के बीच में बड़ी कोई खाल, जैसे बड़े जानवर की स्पेशली गाय या भैंस की खाल जो थी, बाँध दी जाती थी। तो अपोजिशन वाले अगर इनको निशाना बना करके वो तीर वगैरह चलाते थे तो उन खालों में फंस के रह जाती थी और उनको ऑपरेट करने वाले लोग <clears throat> वो सुरक्षित रहते थे। ठीक, तो ये उस्मानी पद्धति थी जो कि टर्की के जो तुर्क सुल्तान थे उससे उनसे इन्होंने सीखी थी। तो ये दो पॉलिसीज, दो तरीके लड़ाई के इन्होंने यहाँ पे अपनाए जो बहुत ही कारगर सिद्ध हुए, और इन्हीं दोनों तरीकों की वजह से इसने बड़ी बड़ी सेनाओं को यहाँ हरा दिया। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो उत्तर भारत की अगर हम स्पेशली बात करें तो Babur was the first to use cannon balls और uh, गोला बारूद इन द नॉर्थ इंडिया, है ना। वो इस तरह के हथियार बा-, गोला बारूद इस्तेमाल करने वाला पहला पर्सन था, फायर पावर इस्तेमाल करने वाला पहला, अ, पर्सन था नॉर्थ इंडिया के लिए। साउथ इंडिया में हालाँकि पहले से हो रहा था, ओके, लेकिन नॉर्थ इंडिया में वो पहला पर्सन था जिसने कि, अ, तोपों का इस्तेमाल किया, गोला बारूद का इस्तेमाल किया लड़ाई में। ओके, अ, जो सेंट्रल एशिया से इसके इंडिया में आने के कारण थे, हम वो पहले भी बता चुके हैं कि एक तो उज़्बेक्स थे जो कि बहुत ही शक्तिशाली थे, उसके अलावा, अ, थोड़ा सा ऊपर अगर हम आए तो उस्मानी वंश राज कर रहा था, और अ, अगर हम, अ, इराक की बात करें, जो ईरान इराक की बात करें जो कि पर्शिया कहलाता था उस टाइम भी, तो वहाँ शक्तिशाली सफ़वी वंश राज कर रहा था, सफ़ाविद भी उनको अक्सर लिखते हैं। ओके, तो जो सेंट्रल एशिया था वो पूरी तरह से पैक्ड था और वहाँ बहुत ही फियर्स कंपटीशन थी, इसलिए वहाँ से ये, आ, थोड़ा साउथ की तरफ को बढ़ा और इसने इंडिया का रुख किया। ओके, तो उस्मानी, सफ़वी और उज़्बेक फैक्टर ने बहुत काम किया इसके इधर आने का। इसके अलावा ये खुद ये लिखता है कि मुझे इंडिया बुलाया गया था, भारत मुझे बुलाया गया था, मैं खुद नहीं आया। और बुलाने वालों में इसने लिखा है कि, अ, दौलत खान लोधी जो कि पंजाब का गवर्नर हुआ करता था उस टाइम, उसने बुलाया, और एक ऐसे ही एक और थे जो कि इब्राहिम लोधी के रिश्तेदार थे, उन्होंने बुलाया। इसके अलावा इसने महारा उसको, आ, जो राजपूत थे उनको लिखा है महाराणा सांगा को, कि महाराणा सांगा ने भी उसको पत्र लिख करके बुलाया था। हालाँकि जो लोधी हैं उनके तो हमें सबूत मिलते हैं कि उन्होंने बुलाया था, लेकिन अगर हम महाराणा सांगा की बात करें तो उनका एक ही सबूत मिलता है और वो इसकी खुद की किताब है बस। मतलब इसने, बाबर ने खुद दावा किया है कि मुझे महाराणा सांगा ने भी इनवाइट किया था इंडिया पर अटैक करने के लिए, बाकी कोई और सबूत हमारे पास नहीं है। ओके, अगर हम इसके फर्स्ट अटैक की बात करें तो इसने इंडिया पे जो फर्स्ट अटैक किया बाजौर पे भेरा पे किया 1519 में, 1519 में। ओके, और 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का युद्ध लड़ा गया। डेट मत भूलिएगा, 21 अप्रैल 1526। ओके, इस युद्ध को जीतने के बाद इसने हर काबुलवासी को एक एक चांदी का सिक्का दिया था और इसीलिए, अ, उस दान के लिए इसका नाम कलंदर भी पड़ा। ओके, बड़े बड़े दान करने वाला, बहुत सारे दान करने वाला कलंदर। ओके, इसके बाद नेक्स्ट ईयर इसने खानवा का युद्ध लड़ा, जो कि लगभग 11 महीने के बाद ही लड़ा गया। खानवा का युद्ध मार्च 1527 में लड़ा गया और खानवा का युद्ध महाराणा सांगा से था। देखिए, पहली लड़ाई अलग थी, भले से इब्राहिम लोदी दिल्ली का सुल्तान था और एक हम पद प्रतिष्ठा में कह सकते हैं कि बड़ा था, लेकिन वो कोई इतना फियर्स लड़ाका नहीं था, कोई इतना अनुशासित नहीं थी उसकी सेना या वो, ओके। तो वो तो एक नॉमिनल जीत मानी जाती है, ठीक। इसका खुद बाबर का भी ये मानना था और अधिकतर जो हिस्टोरियंस हैं उनका भी ये मानना था कि उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो जीत थी इसकी वो नेक्स्ट वाली थी, यानी खानवा के युद्ध वाली। और उसको पता था कि लड़ाई बड़ी भयंकर होने वाली है, इसीलिए इस लड़ाई से पहले उसने अपनी सेना को मोटिवेट किया। उसको उसने बुला करके एक बहुत ही मोटिवेशनल लेक्चर दिया और उसने कहा कि ये जो लड़ाई अब हम लड़ने जा रहे हैं, this is not a general fight, okay, ये कोई आम युद्ध नहीं है, ये कोई आम जंग नहीं है। उसने इसको जिहाद डिक्लेयर किया। जिहाद मैं पहले ही कह चुका हूं कि जिहाद ऐसी लड़ाइयों को कहते हैं जो इस्लाम धर्म में, इस्लाम धर्म के राज्य और धर्म के विस्तार के लिए लड़ी जाती हैं, ओके। तो इसीलिए उसने इसको जिहाद घोषित किया। एक, एक तरह से जो ऐसा नेतृत्व जो कि नॉन इस्लामिस्ट था उसके अगेंस्ट, है ना, हिंदू राजा थे वो, तो इसलिए उनको आ, काफिर कह सकते हैं ये। तो इसने काफिरों के अगेंस्ट एक जिहाद डिक्लेयर किया इस लड़ाई को, और इसी में इसने ये भी प्रण लिया, ये प्रतिज्ञा की कि आज से मैं शराब नहीं इस्तेमाल करूंगा, क्योंकि इस्लाम धर्म में शराब हराम है। तो इसलिए इसने कहा कि आज से मैं सच्चा मुसलमान बन के रहूंगा और शराब कभी, आ, शराब को कभी इस्तेमाल नहीं करूंगा, उसका कभी सेवन नहीं करूंगा, ओके। दो चीज़ें हो गई। तीसरा, इसने एक जो टैक्स मुस्लिमों पे लगता था उससे छूट दे दी, तमगा टैक्स, ओके, टैक्स का नाम था तमगा। तो उससे भी इसने कहा कि आप सारे मुसलमानों को छूट होगी, और इसने कहा कि अगर देखिए मर गए तो गाजी, और अगर जीत गए तो यहाँ राज करोगे, दोनों तरह से आपके हाथों में लड्डू हैं। तो इस तरह से इसने मोटिवेट किया अपनी सेना को, और इसकी सेना फाइनली ये युद्ध जीत गई, और युद्ध जीतने के बाद इसने खुद गाजी की उपाधि ली, okay. He assumed the title of Ghazi after winning the Khanwa battle. उसके बाद 1528 में इसने चंदेरी का युद्ध लड़ा। चंदेरी का युद्ध मेदिनी राय नाम के शासक थे, और इसका कहना यह है कि मेदिना, मेदिनी राय ने साथ दिया था महाराणा, महाराणा सांगा का, इसलिए उसके अगेंस्ट ये लड़ाई लड़ी गई। हालांकि जब आपको अपना एम्पायर इस्टेब्लिश करना है तो कोई साथ दे या ना दे, आप तो एक्सपांशनिस्ट जो मूवमेंट है वो करोगे ही, वो कार्रवाई करोगे, तो वैसे ही कुछ कहा जा सकता है।
1528 में इसने चंदेरी का युद्ध लड़ा और ये भी जीता इसने। और जब भी इसने खासतौर से राजपूतों के अगेंस्ट कोई लड़ाई लड़ी तो इसने उनको मारने के बाद उनकी खोपड़ियों के बड़े बड़े ढेर लगाए और उनको फिर उनके चारों तरफ जो था जश्न मनाया, जो कि एक मंगोल परंपरा है। ओके, मंगोलों में एक आम परंपरा है कि जब भी वो किसी युद्ध में लड़ते थे और उस युद्ध को जीत लेते थे तो हराए हुए जो अपने अपोनेंट्स थे उनके मरे हुए के या जो जि, जो जिंदे होते थे, जो भी था, उनके अपने दुश्मनों के सिर काट करके सैनिकों के उनका बीच में ढेर लगाते थे और फिर जश्न मनाते थे। ओके, तो वैसे ही दोनों जगह पे इसने किया। इसके बाद इसने जो लास्ट युद्ध लड़ा भारत की धरती पे वो 1529 में लड़ा और ये घाघरा के युद्ध से फेमस है। देखिए, जब से ये 26 में इसने पहला युद्ध लड़ा, हर साल एक एक युद्ध लड़ रहा है। 26 में पानीपत, 27 में खानवा, 28 में चंदेरी, 29 में घाघरा। ओके, घाघरा का युद्ध थोड़ा इस सेंस में अलग माना जाता है। घाघरा इसलिए कहलाता है क्योंकि घाघरा नदी के पर लड़ा गया और खास इसलिए कहा जाता है कि इसमें जो था पानी और जमीन दोनों पे लड़ाई लड़ी गई। ओके, इसलिए इसको जल व थल दोनों पे लड़ा गया युद्ध कहा जाता है। और भारत में लड़ा गया ये एकमात्र ऐसा युद्ध है जो कि जल में भी लड़ा गया। ओके, अगले साल यानी 1530 में इसकी मृत्यु हो गई और जब इसकी मृत्यु हुई इसकी एज 40 ईयर्स थी, which is not a very mature age by any aspect. Okay, लेकिन क्योंकि लगातार आप युद्ध लड़ रहे हो और, और बहुत लंबा संघर्ष किया अपने राज्य को बनाने और बचाने के लिए, तो कहीं ना कहीं ऐसी हालात हो जाते हैं, घायल होते हैं बार बार, जिससे कि मानसिक और शारीरिक दोनों ही रूप से बहुत परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। तो इसलिए कहीं ना कहीं वो चीज़ इसके सेहत पे भी टोल ले गई और इसकी मृत्यु 48 इयर्स की एज में हो गई। इसके बारे में वैसे तो हमें बहुत सारे सोर्सेज से जानकारी मिलती है, लेकिन एक जो सोर्स जो सबसे ऑथेंटिक माना जाता है वो है इसकी खुद की आत्मकथा, and that is Tuzuk e Baburi. Okay, Tuzuk e Baburi नाम से इसने अपनी आत्मकथा लिखी और ये खास बात है कि इसने इसको तुर्की भाषा में लिखा, अपनी मातृभाषा में। ओके, बाकी इसके बाद जितनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स आपको मिलेंगी मुगल काल की, वो सारी की सारी फारसी भाषा में है, लेकिन ये एकमात्र ऐसी किताब है जो कि तुर्की में लिखी है और ये उसकी आत्मकथा है और इसके बारे में जानने का एक बहुत ही अहम सोर्स है। एक और चीज़ जो इसको बहुत खास बनाती है वो ये कि इसने जो प्रचलित उपाधि थी दिल्ली में या उसके आसपास पादशाह की, वो धारण नहीं की। Okay, he did not assumed the title of Padshah, sorry the title of Sultan. Okay, rather he assumed the title of Padshah.
बादशाह लगभग बादशाह के जैसा ही है, बादशाह के जैसे ही सेम कनोटेशंस हैं उसके। ओके, तो इसने बादशाह या पादशाह का टाइटल क्यों लिया, सुल्तान का क्यों नहीं लिया, उसके लिए फिर से आपको पिछले वीडियो में वापस जाना पड़ेगा और वहाँ मैंने आपको बताया था कि किस तरह से सुल्तान का जो पद है वो खलीफा के अंडर में माना जाता है। ओके, ये माना जाता है कि दुनिया में जितने भी मुस्लिम रूलर्स राज कर रहे हैं वो सुल्तान या नायब जैसे ही टाइटल्स लेंगे और इसलिए जब वो ऐसे टाइटल्स लेंगे तो वो आ, का खलीफा को अपना हेड मानेंगे। Okay, they would not consider themselves as sovereign power. वो अपने आप को सॉवरेन पावर नहीं मानेंगे बल्कि खलीफा के अंडर में राज करता मानेंगे। तो इसीलिए इसने ऐसा टाइटल लिया क्योंकि ये नहीं चाहता था कि वो खलीफा के अंडर में राज करे, है ना। इसने इंडिपेंडेंस अपनी दिखाने के लिए, शो करने के लिए बादशाह का टाइटल लिया, ना कि सुल्तान का। ओके, मरते मरते इसने हुमायूं को बुलाया अपने पास और उससे कहा कि बेटा मैं तो जा रहा हूँ, लेकिन ऐसा करो, ये जो तुम्हारा साम्राज्य है इसको अपने भाइयों के साथ बांट के आराम से राज करो। ओके, और इसके कहने पे ही हुमायूं ने अपने साम्राज्य को अपने भाइयों के साथ बांटा, जो कि उसके लिए सुसाइडल साबित हुआ। ओके, आगे देखते हैं हुमायूं के बारे में। तो हुमायूं तेईस साल की उम्र में गद्दी पर बैठा और ये एकमात्र ऐसा शासक है मुगलों में कि जिसने कि अपने भाइयों के साथ साम्राज्य को बांटा था। ओके, हिंदाल को आ, इसने मालवा का एरिया दिया था, अस्करी को संभल का, और ऐसे ही जो आपका इसका जो चचेरा भाई था उसको इसने अफगानिस्तान का क्षेत्र दिया था। ओके, तो इस तरह से अपने साम्राज्य को इसने अपने भाइयों के साथ बांटा और ये चीज़ आगे चल करके उसे दुख देती है जब उसके पास रिसोर्सेज कम पड़ते हैं और वो अपने भाइयों से हेल्प मांगता है और वो भाई उसकी हेल्प नहीं करते और इस वजह से उसको शिकस्त का सामना करना पड़ता है। शेरशाह सूरी से हारता है वो और उसको देश छोड़ करके जाना पड़ता है। ओके, तो चौसा की लड़ाई पंद्रह सौ उनतालीस में शेरशाह से हुई इसकी। शेरशाह से इसका बहुत फियर्स कंपटीशन था और शेरशाह एक बहुत ही मैच्योर्ड और बहुत ही सीजन्ड कैंपेनर था। बहुत आगे आप देखेंगे कि किस तरह से वो अपना रूल इस्टेब्लिश करता है। ओके, तो उससे इसकी हार हुई 1539 में और ये माना जाता है कि ये उसमें युद्ध को प्रॉपर तरीके से नहीं लड़ा, मतलब जब लड़ाई की स्थिति में था तब इसने लड़ाई नहीं की, अपनी पॉलिसी में उसने उलझाए रखा शेरशाह सूरी ने इसको, और जब ये लड़ा तब हालात इसके अनुकूल नहीं थे, इसलिए ये हार गए। ओके, नेक्स्ट ईयर 1540 में फिर इन्होंने एक लड़ाई लड़ी आपस में बिलग्राम की, बिलग्राम जो कि कन्नौज में है, और इसमें भी इसकी हार हुई और इसके बाद फिर इसको पलायन करना पड़ा भारत से, और ये कई साल के लिए बाहर रहा। यहाँ से सीधा ये जो सफ़वी रूलर थे ईरान के, वहाँ गया, शिया धर्म इसने अपनाया वहाँ जा कर के, और शिया धर्म अपनाने के बाद में वहाँ से मदद लेकर के लौटा। इसी बीच इसका जो बेटा था अकबर, वो पैदा होता है राणा वीर साल के महल में। उसको हम अलग से डील करेंगे जब हम अकबर को स्टडी करेंगे। ओके, तो 1555 में ये खैर वापस आता है, जब इसको लगता है कि हाँ अब हालात अनुकूल हैं तो ये वापस आता है और मुगल प्रतिष्ठा को फिर से पुनर्स्थापित करता है, सिकंदर सूर को हराता है ये मच्छीवाड़ा के युद्ध में। ओके, सिकंदर सूर को मच्छीवाड़ा के युद्ध में हराता है और फिर कुछ ही दिनों के बाद जब ये अपने पुस्तकालय से उतर रहा था तो कहा जाता है कि पैर फिसला और ये गिर गया और गिरने की वजह से बुरी तरह से घायल हो गया। ओके, और कुछ ही दिनों में फिर इसकी मृत्यु हो गई। 26 या 27 जनवरी 1556 को इसकी डेथ हुई, मृत्यु हुई। और लेन पूल जो कि एक फेमस हिस्टोरियन है मीडिएवल इंडिया के, उन्होंने इनके बारे में कहा है कि हुमायूं ज़िंदगी भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ा करके ही आखिरकार मर भी गया, लड़खड़ाते लड़खड़ाते ही मर भी गया। ओके, फिलहाल हुमायूं का मकबरा एक बहुत ही फेमस बिल्डिंग है जो कि दक्षिणी दिल्ली में स्थित है और ये माना जाता है कि वो जो है प्रीकर्सर है किसका, ताजमहल का। ओके, ताजमहल का जो आइडिया है वो कहीं ना कहीं उससे इंस्पायर होकर के लिया गया है, क्योंकि जो बहुत सारी जो चीज़ें थी वो ऑलरेडी वहाँ पे इस्तेमाल हो चुकी हैं, जैसे कि बल्बस गुंबद, उसका बल्ब के जैसा गुंबद और चारों साइडों में चार मीनारें और वाइट मार्बल का इस्तेमाल। हालांकि उस बिल्डिंग में इसके मतलब मकबरे में पूरी तरह से वाइट मार्बल का इस्तेमाल नहीं हुआ है, लेकिन जो उसका डोम है उसमें वाइट मार्बल का इस्तेमाल हुआ है। ओके, लेकिन बाकी सारा प्लान बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि ताजमहल का। ओके, तो इसका जो मकबरा था वो बैगा बेगम ने बनवाया, जो कि इसकी पहली पत्नी थी। ओके, बैगा बेगम ने बनवाया। इसी तरह से इसकी जो बहन थी गुलबदन बेगम, ओके, तो गुलबदन बेगम ने इसकी जीवनी लिखी है जो हुमायूं नाम से, हुमायूं नामा नाम से जानी जाती है। ओके, ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसका मकबरा बनवाया इसकी पहली वाइफ ने, बैगा बेगम ने, और इसकी जो जीवनी लिखी है वो इसकी बहन गुलबदन बेगम ने लिखी है। ओके, चलिए इन जो लेटर स्पेशली MUGHALS हैं उनसे जुड़े कुछ और हम फैक्ट्स देख लेते हैं, बाकी उसके बाद हम अकबर को स्टडी करेंगे। ओके, तो जब शाहजहां, शाहजहां का बेटा था दारा शिकोह। ओके, दारा शिकोह एक बहुत ही विद्वान व्यक्ति था, उसने बहुत सारे हिंदू जो धर्म ग्रंथ थे वो स्टडी किए थे और इसके बाद उसने सिर्रे अकबर नाम की एक बुक लिखी थी और उपनिषदों का अध्ययन करने वाला वो फर्स्ट मुस्लिम माना जाता है और उसने उनका बहुत सारी बुक्स का अनुवाद भी कराया। ओके, इसको एक टाइटल भी दिया जाता है, इसका बहुत, ये बहुत ही उदार व्यक्ति था, ठीक वैसे ही जैसे कि अकबर रहा है। ओके, बहुत ही आ, हम कह सकते हैं आ, सारे धर्मों को साथ लेकर के चलने वाला टॉलरेंट टाइप का पर्सन था, ओपन थॉट्स वाला पर्सन था, इसलिए इसको लघु अकबर कहा जाता है हिस्ट्री में। बात अगर हम करें पानीपत के थर्ड बैटल की, तो पानीपत का जो थर्ड बैटल हुआ वो शाह आलम सेकंड के टाइम में हुआ। पानीपत का थर्ड बैटल बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस समय जो था पानीपत के थर्ड बैटल के टाइम जो मराठे थे उनकी शक्ति चरम पे थी और इस युद्ध की वजह से कम से कम अगले 10-15 साल तक मराठे जो थे वो अपने जख्मों पे मरहम लगाते रहे। अगले 10-15 साल तक उनकी शक्ति बहुत ही बुरी तरह से डैमेज हो गई। ओके, तो जब ये पानीपत का युद्ध हुआ तो शाह आलम मुगल बादशाह थे और शाह आलम को बाद में अंधा कर दिया जाता है इन्हीं के अधिकारियों के द्वारा। ओके, राम मोहन रॉय जो थे वो अकबर सेकंड के द्वारा इंग्लैंड भेजे गए और अकबर सेकंड ने इसलिए इनको इंग्लैंड भेजा था क्योंकि अकबर सेकंड ये चाहते थे कि उनकी जो पेंशन मिल रही है वो बढ़ा दी जाए। ओके, तो इसलिए इन्होंने स्पेशली भेजा राम मोहन रॉय को ब्रिटिश महारानी से मिलने के लिए कि वो उनसे सिफारिश करें मिल करके और इनकी जो पेंशन है उसको बढ़वाएँ। ओके, अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर माना जाता है। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर माना जाता है और बहादुर शाह जफर की जो मृत्यु हुई वो रंगून में हुई 1862 या 1864 के अराउंड इनकी डेथ होती है रंगून में। ओके, और जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था उस समय ये बादशाह थे अठारह सत्तावन अट्ठावन में और इन्हीं के नेतृत्व में माना जाता है कि वो युद्ध लड़ा, उनको इनको एम्परर अपना नेता मान करके बाकी जो सारे सैनिक थे उन्होंने वो विद्रोह किया था। ओके, तो ये अंतिम मुगल बादशाह थे। इसके बाद मुगल बादशाहत को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया। ओके, तो इनकी डेथ अपने देश से बाहर हुई थी रंगून में। यहाँ ये ध्यान देने वाली बात है कि जो मुगल बादशाह हुए हैं मुगल बादशाहों की अगर हम बात करें तो बाबर की कब्र आपको मिलेगी इस समय काबुल में, है ना, यानी जो कि अफ़गानिस्तान में है। इसी तरह से लाहौर में दफनाया गया है जहांगीर को, जो कि इस समय पाकिस्तान में है। बाकी बहुत सारे जो रहे रूलर्स वो इंडिया में उनकी कब्रें हैं और ये जो है रंगून में है। तो इस तरह से चार चार पाँच देशों में इनके जो वंशज हैं वो दफनाए गए हैं। तो एक ये भी इनसे जुड़ा एक इंटरेस्टिंग फैक्ट हो सकता है। ओके, तो ये हमने स्टडी की हुमायूं, बाबर और कुछ मिसलेनियस फैक्ट्स के बारे में। आगे अब चलिए देखते हैं अकबर के लिए। तो चलिए अब हम स्टडी करते हैं अकबर के बारे में। ओके, अकबर जैसा कि हमने कहा था कि इसका जन्म 1542 में राणा वीर साल के महल में हुआ, अमरकोट में। ओके, 1542 में 15 अक्टूबर को इसका जन्म हुआ और 1605 में इसकी डेथ होती है। ओके, तो राणा वीर साल के महल में इसका जन्म हुआ था 15 अक्टूबर को और इसकी माँ का नाम हमीदा बानो बेगम था। ओके, हमीदा बानो बेगम जो कि खुद एक शिया महिला थी और बहुत ही धार्मिक विचारों वाली, बहुत ही गंभीर गंभीर लेडी थी। ओके, और जब और इसकी पिताजी की डेथ होती है, हुमायूं की डेथ होती है, तो ये पंजाब के कलानौर में, गुरदासपुर नाम के ज़िले में कलानौर नामक स्थान पे था। युद्ध चल रहा था इनका, तिलवाड़ा का युद्ध, और सॉरी वहाँ पे युद्ध चल रहा था इनका, जो बचे खुचे जो लोदी थे उनसे युद्ध चल रहा था। तो उसी टाइम में वहीं पे युद्ध भूमि में ही इसका राज तिलक किया गया और जिस तारीख को राज तिलक किया गया वो फरवरी 14 थी। ओके, जो कि दिन आप जैसे जानते हैं बहुत स्पेशल दिन है। और पंद्रह सौ छप्पन में इसका राज तिलक हुआ। इसके बाद क्या होता है कि अगले लगभग चार साल, क्योंकि ये बारह साढ़े बारह साल का बच्चा था, इसलिए अगले आ, कई साल तक ये जो था बैरम खां के संरक्षण में रहा, है ना, बैरम खां के संरक्षण में रहा, जो कि खुद एक शिया जनरल थे, शिया मिलिट्री जनरल, और जो हुमायूं वहाँ से मदद लेकर के आए थे ईरान से, तो उनके साथ ही ये आए थे। ओके, तो अब चार साल तक उनका संरक्षण रहता है, लेकिन ये देखता है कि बैरम खां इसको तो स्पेस ही नहीं दे रहा है ना, बैरम खां अपनी मनमानी कर रहा है, इस पे हावी हो रहा है, जबकि अकबर खुद बड़ा हो रहा था। और जैसे जैसे वो बड़ा हो रहा था वैसे वैसे उसमें सेल्फ असर्शन की पावर, सेल्फ असर्शन की भावना आ रही थी, अपने अहम को दिखाने वाली भावना, अपनी स्वच्छंदता वाली भावना, एक इंडिपेंडेंट रूलर वाली भावना आ रही थी। और जैसा कि आप देखेंगे जिस तरह से वो रूल करता है, ये तो आप कहेंगे ही कि वो एक गिफ्टेड रूलर था, है ना। वो एक स्पेशल क्वालिटीज़ के साथ पैदा हुआ व्यक्ति था जिसमें रूल करने की एक नेचुरल क्षमता थी, नेचुरल पावर थी। ओके, तो अगले चार साल तक बैरम खां का प्रभुत्व रहता है, लेकिन उसके बाद आखिरकार फिफ्टीन सिक्सटी में अकबर डिसाइड करता है कि इनफ is enough, और वो इस तरह के अपने वो चलता है, मूवमेंट्स करता है, जिससे कि बैरम खां को वो चित्त कर देता है। हालाँकि इसके लिए भी उसको युद्ध लड़ना पड़ता है, तिलवाड़ा का युद्ध, और उसमें बैरम खां को परास्त करके वो इंडिपेंडेंट रूलर बन जाता है। लेकिन अभी वो जैसे ही फिर से पैर सम, आप अपने कदम संभालता है, तभी पता चलता है कि एक और वो जाल में उलझ जाता है, और ये जाल कोई और नहीं था बल्कि उसकी जो धाय माँ थी जिसने उसको पाला था, माहम अनगा, उसका प्रभुत्व था। अगले दो साल तक फिर उनके प्रभुत्व में रहता है, और इसमें आ, कई सारे व्यक्तियों का समूह था एक तरह से। माहम अनगा थी, उनके बेटे अधम खां थे, और ऐसे ही एक पीर मोहम्मद खां थे। ओके, तो ये तीन चार लोगों का ज़्यादा इम्प्रेशन रहता है, ज़्यादा प्रभाव रहता है अगले दो साल तक, लगभग पंद्रह सौ बासठ तक। लेकिन उसके बाद फिर अकबर पूरी तरह से आज़ाद होकर के और अपने दम पे राज करता है, सारे फैसले अपने खुद लेता है, फिर आगे किसी के दूसरे का प्रभाव कहीं देखने को हमें नहीं मिलता। और इसकी सबसे पहली जो परिणति सामने आती है वो आती है उसकी राजपूत पॉलिसी के रूप में। ओके, राजपूतों के प्रति वो एक खास तरह की पॉलिसी अपनाता है जिसको कि हम राजपूत नीति या राजपूत पॉलिसी के नाम से जानते हैं। ओके, और ये पॉलिसी कुछ और नहीं थी, यही थी कि जो लोग राजी खुशी हमारे साथ आ रहे हैं उनको पूरे आदर सम्मान के साथ अपने साथ लो, उनसे हमारी सॉवरेंटी एक्सेप्ट करवाओ और उसके बाद फिर उन्हें अपने साथ अलायंस में शामिल करो और बाकी जो एरिया है हिंदुस्तान का उसको फतह करा जाए, उसको जीता जाए। ओके, तो इस तरह से इन्होंने राजपूतों की फ्रेंडशिप, उनकी रिश्तेदारी भी इस्टेब्लिश की उनके साथ और फ्रेंडशिप उनसे की, और जो राजी खुशी नहीं आए उनसे युद्ध भी किया। ये ऐसा ही नहीं कि नहीं साहब सिर्फ फ्रेंडशिप को ही उनके इंतज़ार करते रहेंगे, जो ऐसे राजी खुशी नहीं आए उनके साथ युद्ध भी किया। जैसे कि आप आगे देखेंगे कि जो मेवाड़ था, मेवाड़ से स्पेशली लंबे समय तक उनका संघर्ष चला महाराणा प्रताप से। ओके, तो राजपूत नीति इनकी बहुत ही इम्पोर्टेंट मानी जाती है। ऐसी ही मनसबदारी व्यवस्था इन्होंने अपने प्रशासन के मैनेजमेंट के लिए लागू की, मनसबदारी व्यवस्था। मनसबदारी व्यवस्था को अगर आपको और डीपली समझना है तो मनसबदारी व्यवस्था का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप मनसबदारी व्यवस्था को हमारे ही चैनल पे डिटेल में स्टडी कर सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से वहाँ स्टडी किया गया है। तो मनसबदारी व्यवस्था जो थी एक तरह से हायरार्किकल सिस्टम था, अपने जो जितना भी प्रशासन था, प्रशासनिक ऑफिसर्स थे, उनको मैनेज करने के लिए। ओके, उनको छोटे से बड़े क्रम में मैनेज करने के लिए पूरा मनसबदारी जो सिस्टम था वो डिज़ाइन किया गया था। वो बहुत ही स्मार्ट सिस्टम है अपने आप में। इसके अलावा अगर हम लैंड रेवेन्यू की बात करें तो अच्छी तरह से उसका इंतज़ाम देखने के लिए इसने दहसाला सिस्टम लगवाया। 1579 में इसको डिक्लेरेशन की गई और 1582 से ही पूरी तरह से लागू हुआ। और इसके पीछे जो एक बहुत ही फेमस हस्ती रहे जिनका मुख्य योगदान था इसको लगाने में, इसको डिज़ाइन करने में, वो थे राजा टोडरमल। ओके, जो कि अब अकबर के नवरत्नों में से एक थे। राजा टोडरमल जो थे वो शेरशाह सूरी से भी जुड़े हुए थे, उनके साथ पहले रह चुके थे और माना जाता है कि उसके साथ रहते हुए ही उन्होंने अपने क्षेत्र में यानी लैंड रेवेन्यू सिस्टम में महारत हासिल की थी। ओके, इसके साथ ही नेक्स्ट पॉइंट जो इम्पोर्टेंट आता है अकबर से जुड़ा हुआ वो है महजर। महजर की घोषणा भी 1579 में की गई और महजर और कुछ नहीं, एक तरह से एक लीगल डॉक्यूमेंट था, एक ऐसा लीगल डॉक्यूमेंट जिसके द्वारा अकबर ने अपने आप को प्रशासन शासन के साथ साथ ही जो जुडिशरी थी, धार्मिक जुडिशरी और प्रशासन के साथ साथ ही अपने आप को धार्मिक क्षेत्र का भी हेड घोषित कर लिया। इससे पहले जो बादशाह या जो सुल्तान होते थे वो धार्मिक क्षेत्र के हेड नहीं माने जाते थे। ओके, ये माना जाता था कि धर्म का क्षेत्र जो है डिफरेंट है और वो जो धर्म से जुड़े हुए व्यक्ति हैं वही किसी उन्हीं के अंडर में रखा जाता था। लेकिन अकबर को शेख मुबारक और उनके दो बेटे फैजी और आइन और आइन अकबरी के लेखक अबुल फजल ने सलाह दी। देखिए नाम ध्यान रखिएगा, अबुल फजल और फैजी, इन दोनों के पिता का नाम था शेख मुबारक। तो इन्होंने ये जो महजर नाम का डॉक्यूमेंट था ये डिज़ाइन किया था और उन्होंने ये सलाह दी थी कि आप अगर इस तरह से इस विभाग को अपने अंडर में ले लेंगे तो आप ज़्यादा लंबे समय तक अच्छे से राज कर पाएंगे। और उसकी वजह यही थी कि जो धार्मिक जो क्षेत्र था उसमें जो लीडर्स होते थे वो शासन के मामलों में काफ़ी ज़्यादा दखल देते थे, जिसकी वजह से थोड़ा धार्मिक रूप से प्रभाव पड़ता था। जो शासन सत्ता होती थी उसकी पॉलिसीज़ जो थी उनमें थोड़ा धार्मिक टच आता था। इसकी रोकथाम के लिए ही महजर नाम के जो डॉक्यूमेंट था उसकी घोषणा की गई। ओके, और जब धार्मिक रूप से भी सबसे बड़ा अधिकारी खुद अकबर बन गया तो फिर वो अपने हिसाब से सरकार चला सकता था। ओके, इसने इसके अलावा दीन इलाही नाम का माना जाता है कि एक अलग धर्म था। कुछ हालांकि हिस्टोरियंस कहते हैं कि ये अलग धर्म नहीं था, it was merely a sect within Islam और some different type of sect. Okay, इसे माना जाता है कि एक एक अलग तरह का डिसिप्लिन एक बनाने की कोशिश की गई थी और अपने लिए जो उसके अधिकारी वर्ग वर्ग था उसमें एक विशेष आदर सम्मान की भावना हो, इसके लिए उसने दीन इलाही डिज़ाइन किया था। कुछ ऐसा भी इसके बारे में कहा जाता है। फिलहाल जो भी था, दीन इलाही जो था उसने चलाया और दीन इलाही को विंसेंट स्मिथ, जो कि एक फेमस हिस्टोरियन है इंडिया के मामले में, मीडिएवल हिस्ट्री के मामले में स्पेशली, उन्होंने इसको मूर्खता का स्मारक कहा है, मूर्खता का स्मारक। ओके, 1562, 63 और 64 में इसने तीन बड़े सुधार किए जिनके बारे में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है। ओके, आगे हम स्टडी करेंगे, आगे भी आएगा ये, लेकिन यहाँ मैं एक ही साथ इसलिए बता रहा हूँ कि आपको एक याद रखने में आसानी हो कम से कम। इसके लिए हमने शॉर्ट में एक फॉर्मूला बनाया S P J, S P J, और ये 1562, 63, 64 में क्रमिक रूप से हुए। एस स्टैंड्स फॉर स्लेवरी। सबसे पहले 1562 में, पंद्रह में इसने स्लेवरी यानी दासता को ख़त्म कर दिया। असल में जो युद्ध वगैरह होते थे, युद्ध में अपोनेंट्स जो होते थे उनके सैनिक या जो दूसरे लोग बंदी बनाए जाते थे, अक्सर उनको आ, उनको स्लेव बना लिया जाता था। तो ये इसने कहा कि ये अमानवीय चीज़ है, वो भी अपने राजा के लिए लड़ रहे हैं या अपने देश के लिए लड़ रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ओके, इसलिए इसने 1562 में स्लेवरी सिस्टम को ख़त्म कर दिया। इसी तरह से जो हिंदू लोग थे उन पे तीर्थ यात्रा कर लगाया जाता था। जब भी किसी तीर्थ यात्रा पे जाते थे वो, तो अक्सर वहाँ पे उन पे टैक्स लगाया जाता था। जैसे हरिद्वार अगर कोई जा रहा है या संगम पे जा रहा है इलाहाबाद, या किसी भी और तीर्थ स्थान जा रहा है, तो उसको एक टैक्स देना पड़ता था जो कि तीर्थ यात्रा कर के नाम से जाना जाता था। तो वो पिलग्रिमेज टैक्स जो टैक्स था वो भी ख़त्म कर दिया 1563 में। और 1564 में यानी पंद्रह में इसने जो एक बड़ा टैक्स था, फेमस टैक्स था हिंदुओं पे, वो भी ख़त्म कर दिया। और, और ये जो था जजिया था। ओके, जजिया जिजिया कई जगह अलग अलग तरह से नाम मिलता है इसका। तो इस टैक्स को भी इसने ख़त्म कर दिया। तीन बड़े सुधार थे ये एस पी जे 1562, 63 और 64 में। अगर हम इसके दरबार की बात करें तो इसके दरबार में अपने अपने फील्ड के बहुत सारे महान लोग थे और उनको इसने नवरत्न का दर्जा दिया था, जिसमें जैसे तानसेन भी थे, राजा टोडरमल थे, राजा मान सिंह थे, मुल्ला दो प्याजा थे, अबुल फजल आई और ऐसी फैजी थे। ऐसे ही कुल नौ लोग थे जो कि नवरत्न का दर्जा जिनको दिया गया था और ये सब के सब अपने अपने फील्ड के एक्सपर्ट लोग थे। और इसमें मिलिट्री और नॉन मिलिट्री सभी लोग शामिल थे। अब्दुल रहीम खान खाना भी उनमें से एक थे।
ओके, तो नवरत्न इसके कोर्ट में थे। आपको ध्यान होगा ऐसे ही नवरत्न चंद्रगुप्त द्वितीय के कोर्ट में भी थे, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के कोर्ट में। ओके, इसने इलाहाबाद व आगरा के किलों का निर्माण करवाया, इलाहाबाद व आगरा के किलों का निर्माण करवाया। फतेहपुर सीकरी इसने नया शहर बसाया, आगरा से जो कि लगभग 30 किलोमीटर की दूरी पे है। फतेहपुर सीकरी एक नया शहर बसाया और उसको अपनी राजधानी बनाया, है ना। और वहाँ पे कुछ फेमस बिल्डिंग्स का भी निर्माण कराया, जैसे कि जोधाबाई का महल, पंच महल जो कि पाँच मंजिला है और राजपूत जो निर्माण शैली है उसको दर्शाता है। ओके, बाद में फतेहपुर सीकरी में ही इसने बुलंद दरवाज़ा बनाया और ये बुलंद दरवाज़ा जो था ये माना जाता है कि दिल्ली जो गुजरात है, गुजरात को जब 1572 में जीता था तो उसके बाद इसका निर्माण कराया था। ओके, और बुलंद दरवाज़ा अपनी तरह का सबसे ऊँचा दरवाज़ा है पूरे एशिया में। हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में हुआ, जैसे हम पहले कह चुके हैं। बाकी अधिकतर जो राजपूत राज्य थे उन्होंने दासता स्वीकार कर उन्होंने अकबर के साथ आना स्वीकार कर लिया था, लेकिन मेवाड़ ने ऐसा करना अपने शान के खिलाफ समझा और उन्होंने एक बहुत ही हीरोइक स्ट्रगल किया, महाराणा प्रताप ने, है ना, बहुत ही हीरोइक स्ट्रगल किया और उसकी ही एक आ, मानी जाती है परिणति हल्दी घाटी युद्ध। ओके, हल्दी घाटी युद्ध 1576 में हुआ, जिसमें जो अकबर की सेना थी उनको मान सिंह के द्वारा लीड किया गया था। <clears throat> ओके, तो राजपूत के अगेंस्ट राजपूत को ही उसने सेना का लीडर बना करके भेजा था। अकबरनामा एक किताब है जो कि अबुल फजल ने लिखी है और अकबर के संपूर्ण शासन और उसकी हिस्ट्री, उसके जो क्रोनोलॉजी है उसके बारे में बहुत ही जान, बहुत ही बहुमूल्य जानकारी हमें और ऑथेंटिक जानकारी देती है। ओके, अकबरनामा का ही एक जो पार्ट है वो आईन अकबरी कहलाता है। असल में अकबरनामा तीन हिस्सों में लिखी गई है। ओके, अकबरनामा एक तरह से तीन किताबों का एक संग्रह है, तो उसी की जो तीसरी किताब है वो आईन अकबरी कहलाती है। ओके, सेम वैसे ही है जैसे कि महाभारत एक ग्रंथ है और उसी का एक पार्ट जो है वो भगवत गीता कहलाता है। ठीक, तो वैसे ही अकबरनामा का एक पार्ट आईन अकबरी कहलाता है। ओके, और ये किसी और ने नहीं बल्कि अबुल फजल ने, महान अबुल फजल ने लिखी, जो कि बहुत ही फेमस स्कॉलर थे। इसके चलिए देखते हैं कि कुछ जो मुख्य सुधार थे। देखिए, अंग्रेजों से भी ज़्यादा सुधार जिसने सामाजिक सुधार किए भारत में और जिनके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है, ओके, वो कोई और नहीं बल्कि अकबर थे। भले से आज लोग out of religious notions Akbar को कितना भी कैसा भी ख़राब डिक्लेयर करें, लेकिन अकबर अपने आप में भारत के अब तक के जो महानतम राजा हुए उनमें से एक था।
ओके, और उसने अपनी प्रजा को, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएँ देने की कोशिश की। और ये भी अगर कहा जाए कि उसने बहुत सारे हिंदुओं से भी ज़्यादा सुविधाएँ हिंदू प्रजा को अपनी दी, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। ओके, बहुत ही रीजनेबल शासक था और चाहता था कि जो उसकी प्रजा है वो खुश रहे, उसके साथ मिल करके चले। ओके, तो इसी संबंध में उसने बहुत सारे सुधार किए, सामाजिक सुधार जो कि बहुत ही ध्यान देने लायक हैं। जैसे उसने स्लेवरी, हम पहले ही देख चुके हैं, स्लेवरी को ख़त्म कर दिया, दासता को 1562 में। इसके अलावा उसने पॉलीगैमी जो चलती थी, बहुविवाह, उस प्रथा को भी ख़त्म कर दिया। ओके, बहुविवाह प्रथा को ख़त्म किया। विधवा पुनर्विवाह को उसने बढ़ावा दिया। ओके, विधवा पुनर्विवाह को बढ़ावा दिया। इसी तरह से बाल विवाह पे भी पाबंदी लगा दी और ये घोषित कर दिया कि 16 साल से कम के लड़कों की और 14 साल से कम की लड़कियों की शादी नहीं होगी, या अगर कर दी तो इलीगल होगी और इसीलिए उनको सज़ा मिलेगी। ओके, तो बाल विवाह पे भी इसने पाबंदी लगा दी। इसके अलावा इसने अंतर्जातीय विवाह को उस टाइम संरक्षण दिया और बढ़ावा दिया। इसने कहा कि अगर आप अंतर्जातीय विवाह करोगे तो इसमें समाज में एक तरह की मोबिलिटी बढ़ेगी और लोग एक दूसरे के संपर्क में आएँगे और ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग एक दूसरे की हो सकेगी। ओके, तो अंतर्जातीय विवाह को इसने काफ़ी बढ़ावा दिया। इसके अलावा इसने कन्या शिशु हत्या पे पाबंदी लगा दी। कुछ राजपूत परिवार खानदान कुछ ऐसे थे, कुछ इनमें ब्राह्मण भी थे कुछ ही क्षेत्र के, जो कि जो कन्या शिशु हत्या है उसको खूब प्रैक्टिस करते थे। ओके, कन्या स्पेशली राजस्थान, सदर्न राजस्थान और गुजरात के कुछ राजपूत, और ऐसे ही इधर बंगाल की साइड में भी ये होता था कि कन्या शिशु की हत्या कर दी जाती थी अक्सर कुछ परिवारों में। तो उसने उस उनको भी इलीगल डिक्लेयर कर दिया और उन पर पाबंदी लगा दी। ओके, इसके अलावा इसने सती प्रथा सिस्टम को भी ख़त्म कर दिया। सती प्रथा पे भी इसने बैन लगाया, हालाँकि चोरी छिपे वो चीज़ चलती रही होगी और इसके बाद भी चलती रही। सती प्रथा पे फिर से औरंगजेब भी आगे चल करके पाबंदी लगाते हैं। इसके अलावा इसने भीख मांगने पे भी प्रतिबंध लगा दिया, भिक्षावृत्ति पे भी प्रतिबंध लगाया। वैश्याओं के लिए शहरों से बाहर का इलाका उसने अलॉट कर दिया, जिसको कि शैतानपुरी नाम दिया उसने। जो मेन सिटी थे, मेन सिटी से बाहर उनके अड्डे हुआ करते थे, उनके जो रहने के जगह हैं वो हुआ करती थी, और उसको एक अलग सा नाम शैतानपुरी दिया गया। ओके, अब चलिए इसके देख लेते हैं कि इसके टाइम की कुछ जो इम्पोर्टेंट जो जीतें थीं, जो विजयें थीं, बड़े-बड़े जो इसने फतेह की वो कौन-कौन से थे। तो हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है इसकी पहली विजय। पहली विजय 1561 में मालवा की मानी जाती है, जिसमें कि अधम खां ने जाकर के इसको जीता था और बाज बहादुर उस समय जो रूलर था वो अपनी जान बचा करके भाग गया था। ओके, तो मालवा की विजय 1561 में हुई। गुजरात विजय 1572 में, इसी के याद में बुलंद दरवाज़ा बनाया था इसने सेलिब्रेट करने के लिए इसको। और इसी तरह से हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में हुआ था, जो कि बहुत ही फेमस है। और इसके बाद जो इसका लास्ट जो विजय मानी जाती है और बहुत ही इम्पोर्टेंट थी, और ये कहा जाता है कि उसने उस किले के जो द्वार थे वो सोने की चाबियों से खोले थे, वो थी इसकी असीरगढ़ की विजय। ओके, असीरगढ़ जो कि साउथ का दरवाज़ा ही माना जाता था। तो असीरगढ़ की विजय 1601 में हुई और जैसा आप जानते हैं 1605 में इसकी डेथ हो जाती है। और जीवन के अंतिम क्षणों में ये बहुत परेशान रहता है, परेशान खुद अपने ही बेटे की वजह से। और बाकी जो इसके तीन बेटे थे वो बहुत ज़्यादा शराब पीने की वजह से पहले ही मारे जा चुके होते हैं, और जो एकमात्र बेटा बचता है वो भी शराबी होता है, लेकिन शराबी के साथ साथ वो इनडिसिप्लिन भी रहता है। ओके, बहुत ही इनडिसिप्लिन्ड था जहांगीर, और अकबर के टाइम में उसने जीते जी ही रिवोल्ट कर दिया था। ओके, तो इसलिए और भी अकबर ने उससे नाराज़ होकर के उसको डिसइनहेरिट करने का फैसला ले लिया था, और उसने ये डिक्लेयर कर दिया था कि उसके बाद उसका जो राजपाट है वो उसके पोते को दिया जाए सीधा, ना कि इसको। ओके, लेकिन आखिरकार रानियों के, अपनी रानियों के समझाने पर वो मान गया और मरते मरते उसने वापस इसी को राजा बना दिया था। ओके, वरना अकबर ने डिसाइड किया था कि वो खुसरो को राज्य नेक्स्ट राजा बनाएगा, इसीलिए खुसरो ने फिर रिवोल्ट किया था जहांगीर के टाइम में। ओके, अगर हम बात करें अकबर की, तो अकबर के टाइम में ही ईस्ट इंडिया कंपनी की स्टैब्लिशमेंट हुई थी 1600 में, यही 1605 तक रहता है इंडिया का एम्परर। और जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी स्टैब्लिशमेंट 31 दिसंबर 1600 को होती है। ओके, तो कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, आपको याद रखना है। 31 दिसंबर 1600 की ईस्ट इंडिया कंपनी की स्टैब्लिशमेंट हुई, 15 साल का उसको चार्टर मिला बिजनेस करने के लिए इंडिया से, तो इसीलिए 1600 में जो इंडिया का रूलर था वो अकबर था। ओके, और जो इसकी समकालीन वहाँ की रानी थी वो क्वीन एलिजाबेथ थी। ओके, क्वीन एलिजाबेथ। बाकी तो नाम आपको भले से याद ना रहे, आगे मैंने एक दो और नाम दिए हैं, जैसे कि इवान द टेरिबल एक महान शासक शासक था, इसी का कंटेम्प्रेरी था और ये रशिया का रूलर था। ओके, तो वो भले से याद ना रहे, लेकिन क्वीन एलिजाबेथ का ज़रूर याद रखना है। और अगर हम बात करें इसके एक और अचीवमेंट की, तो इसने एक अलग डिपार्टमेंट बना दिया था पेंटिंग के लिए। ओके, इसके पिता ने हुमायूं ने दो महान पेंटर्स को बुलाया था, ईरान से, ओके, अब्दुल समद और एक और थे, तो उनको दोनों को बुलाया था। तो उन्हीं के नेतृत्व में इसने एक नया पेंटिंग डिपार्टमेंट अपने पिता की याद में इस्टेब्लिश कर दिया था, जो पूरी तरह से डिवोटेड था पेंटिंग के लिए। तो 1605 में अकबर की मृत्यु हो गई और मृत्यु के बाद, अकबर की मृत्यु के बाद अगला जो बादशाह बना वो जहांगीर बना। जहांगीर जिसके बचपन का नाम सलीम भी था, ओके। और इसके बचपन का नाम सलीम होने का कारण ये था कि इसका जन्म जो था शेख सलीम चिश्ती की जो दरगाह थी उसमें हुआ था, ओके। वहाँ जन्म होने की वजह से ही इसका नाम अकबर ने सलीम रखा था, शेख सलीम के नाम के ही पीछे, ओके। और वहाँ जन्म होने की भी वजह ये मानी जाती है कि इससे पहले के जो पुत्र थे अकबर के वो जीवित नहीं रह पा रहे थे, तो किसी ने उसको सलाह दी कि आप ऐसा करो, और उसकी पर्सनली बहुत आस्था थी शेख सलीम चिश्ती में, इसीलिए उसने उनके जो भी कुटिया या जो भी आश्रम था उसको चुना और वहीं जहांगीर यानी सलीम का जन्म हुआ, ओके। अकबर की डेथ के बाद 1605 में इसका कोरोनेशन हुआ, राज्य आरोहण हुआ और राज्य संभालते ही इसको खुसरो के विद्रोह का सामना करना पड़ा। जैसे हमने कहा था कि खुसरो को पहले अकबर ने अपना इनहेरिटर डिक्लेयर कर दिया था, अपना वारिस डिक्लेयर कर दिया था, और उसकी वजह से ही उसमें शासक बनने की जो इच्छा थी वो जग गई थी, और इसीलिए उसने कोशिश की कि वो शासन सत्ता पे कब्जा करे, है ना। देखिए, खुसरो को डिक्लेयर, खुसरो को ही डिक्लेयर करने की वजह मानी जाती है। खुसरो जो था असल में उसकी ननिहाल जो थी वो आ, जो राजा भारमल थे उनके यहाँ की थी, आ, उनके कछवाहा राजपूतों से संबंधित था, यानी वो उसके ननिहाल वहाँ की थी। तो वहाँ से संबंधित होने की वजह से भी खासतौर से शायद अकबर का झुकाव उसकी तरफ को ज़्यादा रहा हो, क्योंकि कछवाहा राजपूतों से चाहे वो राजा भारमल हो, चाहे राजा भगवान दास हो, या फिर बाद में राजा मान सिंह, उन्होंने बहुत सेवा की थी अकबर की, और इसलिए अकबर का उनसे बहुत ज़्यादा लगाव था, ओके। अकबर उन पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करता था, इतना ट्रस्ट कि अगर वो कभी बाहर जाता था कैंपेन करने के लिए तो आगरा जो हवाले करके जाता था, अपने हरम को जो हवाले करके जाता था, वो इन्हीं के हवाले करके जाता था, ओके। तो खुसरो ने फिलहाल विद्रोह किया, शायद उसको अपनी ननिहाल से भी मदद मिली हो, और इसी क्रम में वो माना जाता है कि गुरु अर्जुन देव से भी आशीर्वाद लेने गया था। गुरु अर्जुन देव जो कि सिखों के पांचवें गुरु थे, और इन्होंने ही जो गुरु ग्रंथ साहिब है उसकी कंपाइलेशन की, उसको संग्रह किया उसका। ओके, तो गुरु अर्जुन देव से आशीर्वाद लेने के कारण जहांगीर जो था गुरु अर्जुन देव से भी खुन्नस रखने लगा और इसीलिए जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव को मृत्यु की सज़ा दिलवा दी और यहीं से फिर उसके संबंध सिखों से जो है वो ख़राब हो जाते हैं और ये आगे चल कर के एक लंबे संघर्ष में परिवर्तित हो जाते हैं। ओके, अगर हम बात करें जहांगीर के विषय में और जानकारी की तो बहुत सारी जानकारी जो है हमें उसकी जो आत्मकथा है उससे मिलती है और इसकी आत्मकथा का नाम है तुजुक ए जहांगीरी। ओके, तुजुक ए जहांगीरी, तुजुक करके ही तुजुक ए बाबरी भी थी, तुजुक ए बाबरी बाबर ने लिखी, अपनी आत्मकथा थी उसकी, लेकिन वो उसने तुर्की में लिखी, जबकि जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी जो लिखी वो फारसी में लिखी। जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि इम्पोर्टेंट जितनी बुक्स हैं वो चाहे आपकी दिल्ली सल्तनत काल की हों, चाहे अकबर, चाहे इनके मुग़लों के काल की हों, सारी की सारी बुक्स आपको लगभग फ़ारसी में मिलेंगी, एक बस बाबर की आत्मकथा को छोड़ करके। ओके, तो जहांगीर जो था बहुत ही रंगीन मिजाज टाइप का पर्सन था और इसी क्रम में उसने जो था नूरजहाँ से भी शादी की। देखिए जहांगीर की जो वैसे तो बहुत सारी पत्नियां होने का दावा किया जाता है, लेकिन जो ज़्यादा फेमस पत्नियां हैं उसकी वो तीन ज़्यादा फेमस मानी जाती हैं। एक तो आपकी ये नूरजहाँ, ओके, दूसरा जो भानमती थी और तीसरी जोधाबाई। ओके, जोधाबाई जो थी जोधपुर की थी और जोधपुर वाली जो जोधाबाई थी उन्हीं से जो पुत्र पैदा हुआ वो खुर्रम कहलाया। ओके, खुर्रम वही जो कि आगे चल करके शाहजहाँ बनेगा। तो ये जोधपुर के राजकुमारी से पैदा था खुर्रम या शाहजहाँ, जबकि जो भानमती थी वो कछवाहा राजपूतों के यहाँ से थी और उनसे जो था वो खुसरो पैदा हुआ था। ओके, जबकि नूरजहाँ से किसी पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई थी और इसका शादी से पहले से भी एक मतलब पुरानी शादी जो थी जो नूरजहाँ की, इससे सेकंड मैरिज हुई थी। जो पुराना जो हस्बैंड था पहले जो इससे रह चुका था उससे इनको एक पुत्री की प्राप्ति हुई थी, जिसकी शादी बाद में जहांगीर के ही सबसे छोटे बेटे शहरयार से की जाती है। ओके, फिलहाल जहांगीर के टाइम में चित्रकला का विकास अपने चरम पे पहुंचा। चित्रकला डिपार्टमेंट देखिए बनाया था अकबर ने, पेंटिंग डिपार्टमेंट सेपरेट अकबर ने बनाया था और ये अपने चरम पे पहुंचा जहांगीर के टाइम में। जहांगीर का जो विशेष योगदान माना जाता है वो इन्हीं चीज़ों में माना जाता है। ना उसने कोई बहुत बड़ी कोई फतेह हासिल की, ना ही उसने कोई बहुत बड़े लेवल पे कंस्ट्रक्शन किया जैसे कि आने वाले टाइम में शाहजहां करेगा, है ना। जो मेन उसके से जुड़े हुए फील्ड हैं वो चित्रकला का विकास है और इसने इसके अलावा कुछ बाग लगाए। ओके, तो चित्रकला का विकास इसके चरम पे पहुंचा और ये माना जाता है कि ये खुद चित्रकला का एक बहुत बड़ा पारखी था और ऐसा होने का दावा इसने खुद अपनी आत्मकथा में किया है तुजुके जहांगीरी में।
ओके, वहाँ ये कहता है कि मैं इतना एक्सपर्ट हो गया हूँ, इतना बारीक समझ है मुझे पेंटिंग की कि अगर कोई मेरे सामने पेंटिंग लाए तो मैं उसके अलग अलग पार्ट पे देख करके, अगर मान लीजिए किसी एक ही पेंटिंग में अलग अलग आर्टिस्ट ने काम करा हो तो ये कहता है कि मैं उन पार्ट्स को देख करके बता सकता हूँ कि ये पार्ट उसने बनाया, ये पार्ट उसने बनाया, ये पार्ट उसने बनाया। ओके, तो इतना ये दावा करता है कि मेरा इतना एक्सपर्टीज हो गया इस क्षेत्र में। इसके अलावा इसने बाग बहुत लगवाए, जैसे कि शालीमार बाग है कश्मीर का, निशात बाग है। ओके, बहुत ही बड़े लेवल पे और बहुत ही शानदार तरीके के बाग लगाए। बाग जो लगाते थे ये लोग स्पेशली चार बाग टेक्निक होती थी। ओके, चार बाग क्या है कि इसमें चारों तरफ तो बाग लगाया जाता है, लेकिन वो भी एक रो में लगाए जाते हैं, सिस्टमेटिकली पेड़ लगाए जाते हैं, और उसके बीच में कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए जगह छोड़ी जाती है और बीच बीच में नहरें बनाई जाती हैं जो कि समकोण पे मिलती हैं। ओके, नहरों को इस तरह से जो बनाया जाता है और खुशबूदार जो पेड़ पौधे लगाए जाते हैं बहुत सारे, वो वजह जो है उसकी, उसके पीछे ये आइडिया है कि जो जन्नत का आइडिया है, जैसे जन्नत में इस तरह का कंस्ट्रक्शन मिलता है तो उसको कॉपी करने की कोशिश की जाती है। ओके, ये माना जाता है कि जन्नत में भी कुछ इस तरह के कंस्ट्रक्शन मिलता है, फूलदार बहुत सारे पेड़ पौधे मिलते हैं, पानी मिलता है बहता हुआ ताज़ा पानी, और बहुत छायादार पेड़ होते हैं। तो सेम वैसा ही आइडिया कॉपी करने की कोशिश चार बाग टेक्निक में की जाती है और चार बाग स्टाइल में ही इसने अपने सारे बाग लगवाए। ओके, इसके अलावा इसने न्याय की जंजीर लगवाई थी, सोने की जंजीर थी काफ़ी बड़ी, जिसमें काफ़ी सारी घंटियां लगी थी, और जिसको भी ये लगता था कि उसके साथ न्याय नहीं हो रहा है तो वो वहाँ पहुँच करके उन घंटियों को बजा करके, उस जंजीर को हिला करके घंटियाँ बजती थी, तो उनको बजा करके वो न्याय की दरख्वास्त पर्सनली कर सकता था सम्राट से। ओके, इसके दरबार में क्वीन एलिजाबेथ के टाइम में जो दूत भेजे गए थे वो आए। ओके, और क्वीन एलिजाबेथ नहीं बल्कि किंग जेम्स के टाइम में, ओके, किंग जेम्स का लेटर लेकर के आए थे इसके दरबार में, और ऐसा पहला पर्सन था हॉकिंस। हॉकिंस जो कि हेक्टर नाम के अपने जहाज़ पे आया था इंडिया, और वो किंग जेम्स का लेटर लेकर के आया था। हालांकि वो जिस मुगल बादशाह के नाम में लिखा हुआ था वो अकबर थे, क्योंकि जब वहाँ लेटर की वो की गई, ड्राफ्टिंग की गई, तो उस समय यहाँ अकबर राज कर रहे थे, या उनको पता था कि अकबर हैं, और जब तक वो यहाँ पहुँचे तब तक अकबर की डेथ हो चुकी थी और जहांगीर बादशाह बन चुके थे। ओके, फिलहाल जो भी था, हॉकिंस कुछ खास अपना सर्टिफिकेट वगैरह हासिल नहीं कर पाए, बिजनेस के लिए रियायतें हासिल नहीं कर पाए जहांगीर से। ओके, तीन साल लगभग ये उनके दरबार में रहे, लेकिन कुछ खास हासिल नहीं कर पाए। इसीलिए फिर और दो दूत भेजे जाते हैं जो कि नॉट सो इम्पोर्टेंट हैं। और उसके बाद फाइनली जो सफलतम जो दूत भेजा जाता है वो टॉमस रो थे। ओके, टॉमस रो आए और ये स्पेशल कुछ गिफ्ट लेकर के आए सबके लिए, स्पेशली रानियों के लिए इनकी, और इनके लिए भी एक बग्गी लेकर के आए, विक्टोरियन बग्गी जिसको कहा जाता है, वो बग्गी लेकर के आए इनके लिए, और रानियों के लिए स्पेशल तोहफे लेकर के आए। और जब लेडीज़ को तोहफे मिल गए तो शायद उन्होंने प्रेशराइज करा हो, और ये माना जाता है कि जो जहांगीर थे ये शुरू से ही बहुत रंगीन मिजाज रोमांटिक टाइप के पर्सन थे, तो शायद इसीलिए अपनी बेगमों के जो प्रेशर में आ गए हों ये, और फिर इन्होंने जो कंसेशंस थी, बिजनेस कंसेशंस, वो दे दी। हालांकि कुछ पॉलिटिकल कंडीशंस भी थी जो कि बदल गई थी। ओके, असल में स्वाली का बैटल हुआ था 1611 में, एक स्वाली जगह है गुजरात की कोस्ट के पास ही, तो वहाँ पे एक बैटल होता है जिसमें कि कैप्टन मिडल्टन होते हैं अंग्रेज़ों के। ओके, कैप्टन मिडल्टन जो कि अंग्रेज़ों के कमांडर होते हैं, वो उस समय की जो वहाँ की जो एग्जिस्टिंग पावर थी, जिसका सीज के एरिया में बहुत दबदबा था, ओके, यानी पोर्टुगीज़, उनको हरा देते हैं। बैटल ऑफ स्वाली में कैप्टन मिडल्टन के द्वारा पोर्टुगीज़ को हरा दिया जाता है और इस चीज़ को माइन्यूटली ऑब्जर्व करता है जहांगीर भी, और उसको लगता है कि अंग्रेज़ जो है वो पोर्टुगीज़ की दादागिरी को ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि पोर्टुगीज़ से कहीं ना कहीं मुग़ल भी तंग आ चुके थे, वो कई बार मुग़लों को भी चैलेंज करते थे, तो इसीलिए शायद जहांगीर ने फिर उनमें अपना भविष्य देखते हुए, अंग्रेज़ों में अपना भविष्य दे, देखते हुए इसको टॉमस रो को बिजनेस कंसेशंस दे दी थी। ओके, इसके अलावा इसने श्रीकांत नाम के एक हिंदू जज को भी अपॉइंट किया था। ओके, और इसी के टाइम में नूरजहां ने, ओके, नूरजहां ने अपने पिता एतमादुद्दौला की याद में उनका मकबरा बनवाया था। और ये जो मकबरा है ये बहुत ही हिस्टोरिक है, बहुत छोटा सा है हालांकि, लेकिन इसमें पेत्रा देवरा जो टेक्निक है उसका बहुत जम के इस्तेमाल हुआ, पूरा वाइट मार्बल में बना हुआ है। और ये माना जाता है कि जो दो तीन बिल्डिंग्स जो ताजमहल को के निर्माण को बहुत प्रेरित किया जिन्होंने, उनमें से एक ये भी थी। ये इतनी सुंदर बिल्डिंग थी कि इसको ज्वेल बॉक्स कहा जाता था। छोटी बिल्डिंग थी तो इसलिए बॉक्स का नाम दिया गया उसको। ओके, इसको ज्वेल बॉक्स का नाम दिया जाता था एतम एतमादुद्दौला के मकबरे को, और ये नूर जहां ने बनवाया था अपने पिता की याद में। ओके, जहांगीर बहुत ज़्यादा शराब पीते थे, जिसकी वजह से ये लाइफ के जो लास्ट इनका टाइम था उसमें ये बुरी तरह से बीमार पड़ गए और 1627 में इनकी डेथ हो जाती है। और इनकी डेथ के साथ ही जो नया सम्राट बनता है वो शाहजहां बनता है, क्योंकि शहरयार को ऑलरेडी शाहजहां साइडलाइन कर चुका होता है। और इसके साथ ही साथ जो आ, खुसरो था, खुसरो को पहले ही मरवा चुके थे ये। तो शाहजहां काफ़ी एबल भी था कि एबिलिटी थी उसके अंदर। और इसके अलावा फिर दूसरी एक एंगल और भी था, और वो ये कि पहले तो ये जोधपुर के जो लोग थे, राजपूत थे, उनका रिश्तेदार था, वो ननियाल थी इसकी। दूसरा आसफ खां जो कि नूरजहां का ही भाई था, ये उसका दामाद भी था। ओके, तो शाहजहां को इन दोनों चीज़ों का फ़ायदा मिला। आसफ खां एक बहुत ही प्रभावशाली मिलिट्री जनरल थे, तो निश्चित ही आसफ खां ने और जोधपुर के राजपूतों ने शाहजहां की हेल्प की होगी सिंहासन तक पहुँचने में। ओके, राजधानी इसने आगरा से दिल्ली ट्रांसफ़र की अपनी, और दिल्ली में फिर कई सारी नई बिल्डिंग्स का भी इसने निर्माण कराया। ओके, शाहजहां का जो सबसे बड़ी अचीवमेंट है वो बिल्डिंग निर्माण में ही है। तो दिल्ली इसने कैपिटल अपनी ट्रांसफ़र की और वहाँ जा कर के इसने लाल किले का निर्माण कराया दिल्ली के। ओके, आगरे का जो लाल किला है वो अकबर ने बनवाया था, लेकिन जो दिल्ली का लाल किला है वो शाहजहां ने बनवाया। इसके अलावा इसने वहीं पर और लाल किले के सामने ही नमाज के लिए अपनी जामा मस्जिद का का भी निर्माण करवाया। और इसके अलावा वहीं जो उसके पीछे से ही लगती जो चांदनी चौक मार्केट है, वो शाही शॉपिंग के लिए इसने वहाँ पे इस्टेब्लिश की। ओके, चांदनी चौक मार्केट जो थी वो भी इसी ने इस्टेब्लिश की थी। तो इसके अलावा जो इसका सबसे मतलब निसंदेह जो सबसे बड़ी जो कंस्ट्रक्शन है इसका वो ताजमहल है, जो कि वर्ल्ड भर में सात अजूबों में से एक माना जाता है। ओके, और बहुत ही लागत आई और अपने तरह से आर्टिस्ट और आर्टिस्ट के फील्ड में, आर्ट के फील्ड में कई तरह से एक नायाब एक एग्जाम्पल माना जाता है, एक मास्टरपीस माना जाता है। ओके, इसमें ख़ास तौर से प्योत्रा देवरा, जिसका हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं, उसका जमकर के इस्तेमाल हुआ है और सफ़ेद संगमरमर का भी। ओके, कोहिनूर इसके पास था। इसके अलावा इसने तख्त ताउस का निर्माण कराया जो कि बहुत ही कीमती था, और इसका जो शासनकाल है वो स्वर्णकाल भी कहा जाता है। इसके अलावा इसने और लाल किले के अंदर ही, जो दिल्ली का लाल किला था, उसके अंदर दीवाने आम और दीवाने खास का निर्माण करवाया था। ओके, दीवाने आम और दीवाने खास का निर्माण करवाया था। दीवाने आम जहाँ बादशाह जो था आम लोगों से मिलता था, और दीवाने खास जहाँ जो खासम खास लोग थे, यानी जो टॉप के ऑफिशियल्स या मिनिस्टर्स वगैरह होते थे, उनसे मिलता था। ओके, धार्मिक कट्टरपंथ हालाँकि इसके टाइम से बढ़ता गया, इसकी लीनिंग्स जो थी थोड़ा धार्मिक की तरफ को ज़्यादा थी, और ऐसे इसने कई सारे काम किए जहाँ स्पष्ट दिखता है कि धार्मिक कट्टरपंथ इसकी पॉलिसीज़ में बढ़ रहा था। ओके, और ये अपने चरम पे पहुँचता है फिर औरंगज़ेब के टाइम में। हालाँकि शाहजहां इस बात का हामी था, ये चाहता था कि उसके बाद उसके राजकाज को उसका बेटा दारा शिकोह संभाले, लेकिन दारा शिकोह जो था इस कंपटीशन में पिछड़ गया, और जो इसके बाद जो सक्सेशन का वॉर होता है उसमें वो हार जाता है और औरंगजेब विजयी होकर के आता है, और नेक्स्ट जो बादशाह बनता है वो औरंगजेब बनता है।
ओके, औरंगज़ेब एक बहुत ही धर्मनिष्ठ व्यक्ति था, कम से कम मतलब कट्टर मुस्लिम था, और इसीलिए जैसे ही वो शासन सत्ता संभालता है तो जो भी ऐसी चीज़ें थी जो कि नॉन इस्लामिक एलिमेंट्स थे उन सबको वो बैन करता जाता है। इसीलिए जैसे ही वो राजकाज संभालता है तो जो भी दरबार से जुड़ी हुई हिंदू और पारसी परंपराएँ थी सबसे पहले उनको बंद करता है। दरबार में म्यूज़िक को बंद कर देता है वो। ओके, झरोखा दर्शन की एक आ, बहुत परंपरा चल रही थी जो कि राजपूतों से ली गई थी, उसको बंद कर देता है। नौरोज़ की परंपरा थी, नौरोज़ त्यौहार मनाया जाता था जैसे हमने बताया था दिल्ली सल्तनत वाले वीडियो में, जो बलबन ने शुरू किया था। ओके, तो नौरोज़ मनाया जाता था, नौरोज़ को ख़त्म कर दिया इसने। और भी जो भी इस तरह की थी जो कि नॉन इस्लामिक चीज़ें इसको लगी वो सारी की सारी इसने ख़त्म कर दी। ये पूरी तरह से अपना जो जीवन था, जो इस्लामिक टेनेंट्स हैं, इस्लामिक सिद्धांत जो हैं, उनके अनुसार जीता था, इसीलिए इसको जिंदा पीर भी कहा जाता है। ओके, जिंदा पीर यहाँ तक कहा जाता है इसके बारे में कि ये अपने जो पर्सनल खर्चे था वो शाही जो खजाना था उससे नहीं करता था। देखिए खुद बादशाह है लेकिन शाही खजाने से अपने खर्चे, पर्सनल खर्चे नहीं करता, ये माना जाता है। और इसके लिए जो इसके पर्सनल खर्चे थे इसके लिए ये माना जाता है कि ये कुरान की कॉपियाँ बनाता था। ओके, कुरान को आ, लिखता था, <coughs> सॉरी, उसकी कॉपियाँ बनाता था और उसी से अपने पर्सनल खर्चे किया करता था। तो इसीलिए धार्मिक सिद्धांतों को, धार्मिक जो प्रिंसिपल्स हैं उनको इतना बारीकी से पालन करने की वजह से ही इसको जिंदा पीर की उपाधि दी गई थी। इसने बीजापुर और गोलकुंडा जो राज्य थे साउथ के, उनका विलय कर लिया अपने साम्राज्य में। 1586 में बीजापुर और 1587 में गोलकुंडा। और ये जो इसका काम था, कार्य था, ये बहुत ही सुसाइडल माना गया है। कुछ जो हिस्टोरियंस हैं बेसिकली उनका ये दावा है कि ये जो था इसकी सबसे बड़ी भूलों में से था। क्यों? क्योंकि बीजापुर और गोलकुंडा काफ़ी स्ट्रॉन्ग राज्य थे दोनों ही, और ये जो साउथ साउथ में जो मराठे जो उदय हो रहे थे, मराठों का जो उभार हो रहा था, तो उसको काउंटर बैलेंस करे हुए थे। ओके, लोकल में थे ये, पास के पास में थे, तो इसलिए ये मराठों को बहुत बेटर ढंग से डील कर सकते थे और कर रहे थे। ओके, और ये माना जाता है कि जैसे ही फिर बीजापुर और गोलकुंडा का पतन होता है, उनका विलय कर लिया जाता है इसके द्वारा, तो फिर आने वाले जो कुछ साल हैं उनमें जो मराठों की एकदम से राइज होती है उसकी सबसे बड़ी वजह बीजापुर और गोलकुंडा का वहाँ ना रहना है। ओके, आ, साउथ में इसने अपनी पत्नी की याद में बीवी का मकबरा नाम से एक ताजमहल की प्रतिकृति प्रतिकृति बनाने की कोशिश की औरंगाबाद में। हालांकि एक बहुत ही हम कह सकते हैं कि घटिया सी प्रतिकृति थी, उस ग्रैंड लेवल का ये निर्माण नहीं करवा पाया जैसे कि ताजमहल में है, तो इसीलिए इसको काला ताजमहल भी कहा जाता है। ओके, जो वॉर ऑफ सक्सेशन हुआ था उसमें कुछ जो मेन युद्ध लड़े गए थे आप उनको देख लीजिए। पहला युद्ध धर्मत का था, जिसमें कि इधर से तो औरंगजेब और मुराद थे, मुराद जो कि सबसे छोटा भाई था इनका, और इधर से जो दूसरा पक्ष था शाहजहां की तरफ से कह सकते हैं या दारा शिकोह की तरफ से, दारा शिकोह की तरफ से राजा जसवंत सिंह लड़े थे। ओके, तो इस युद्ध में औरंगजेब और मुराद की जीत होती है और इसीलिए वो और आगे बढ़ते हैं। ये काफ़ी साउथ में हुई थी जंग और इसके बाद काफ़ी पास में आकर के आगरा के कुछ ही दूर है साउथ में सामूगढ़, वहाँ दूसरा युद्ध होता है जिसमें फिर से जो है दारा शिकोह हार जाता है। ओके, दारा शिकोह हार जाता है, उसमें कहीं ना कहीं जो उसकी मिलिट्री इनकेपेबिलिटी है वो दिखती है। ओके, तो सामूगढ़ दूसरा युद्ध था इंपॉर्टेंट, और तीसरा युद्ध था देवराई का युद्ध जो कि 1658 में लड़ा गया। ये दोनों 1658 में लड़े गए, सॉरी, ये 1659 में लड़ा गया था। ओके, तो इस तरह से ये जो वॉर ऑफ सक्सेशन था, उत्तराधिकार का जो युद्ध था जो कि बहुत फेमस है, उसके तीन मेन युद्ध थे और तीनों ही दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में लड़े गए। ओके, इसके अलावा इसने संगीत व शराब पे पाबंदी लगा दी थी। संगीत स्पेशली देखिए पूरे राज्य में तो इसने बैन नहीं किया था, लेकिन ये कहा जाता है कि अपने कोर्ट में बैन कर दिया था। हालांकि कुछ हिस्टोरियंस ये इसमें तर्क देते हैं कि कोर्ट में भी इसलिए बैन किया था सिर्फ क्योंकि जो बड़े-बड़े संगीतज्ञ वहाँ रहते थे उन पे मेंटेनेंस पे उनके बहुत खर्चा आता था और ये जो फालतू के खर्चे थे, ऐसे खर्चों को फालतू का समझता था और ऐसे खर्चों को इसलिए उसने तुरंत बंद करने के लिए ही संगीत पे पाबंदी लगाई। ओके, इसके अलावा शराब पे भी पाबंदी लगा दी इसने, क्योंकि इस्लामिक नॉन इस्लामिक चीज़ है ये, तो शराब पे भी पूरी तरह से पाबंदी लगा दी थी। और देखिए ये एक तरफ तो संगीत पे पाबंदी लगा रहा है, दूसरी तरफ खुद भी एक वीणा वादक माना जाता था। ओके, तो इसीलिए जो अधिकतर हिस्टोरियंस हैं वो यही कहते हैं कि संगीत पे सिर्फ दरबार में पाबंदी लगाई थी, ना कि जनरल में, क्योंकि मुगल हरम में भी संगीत अलाउ था। ओके, तो वीणा का बहुत अच्छा वादन करता था ये। अब चलिए देख लेते हैं मराठा राज्य के बारे में बहुत ही शॉर्ट में। मराठा राज्य जैसे कि आप जानते हैं स्वराज के नाम से जाना जाता था। स्वराज की स्टैब्लिशमेंट के लिए ही मराठों ने अपनी जान की बाजी लगाई थी, उसको इस्टेब्लिश करने की कोशिश की थी। और स्वराज कुछ और नहीं, हिंदू तौर तरीकों से जिस एरिया पे राज करा जाए, हिंदू के द्वारा राज करा जाए, हालांकि मुस्लिमों की भी मदद ली इन्होंने, तो वो एरिया ही स्वराज था इनके हिसाब से। मराठों का महत्व अगर हम देखें तो मराठों का बहुत ज़्यादा महत्व है। देखिए हमने बताया था कि साउथ की सिर्फ दो ही शक्तियां हैं जिन्होंने नॉर्थ में आकर के यहाँ की पॉलिटिक्स को प्रभावित किया है। पहली तो थी जो साउथ के आपके राष्ट्रकूट वंश था। ओके, राष्ट्रकूटों ने पहले यहाँ आकर के दखल दी जब ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल हुआ सेवन्थ एट एट्थ सेंचुरी में, जो कन्नौज पे अधिकार करने के लिए जंग हुई थी, तो उसमें राष्ट्रकूटों ने साउथ से आकर के दखल दिया था। उसके बाद जो दूसरी शक्ति है और जिसने इसके मतलब वो जो था राष्ट्रकूटों का दखल तो फिर भी बहुत शॉर्ट टाइम था और इतना बड़े लेवल पे उसने कोई ऐसे प्रभाव नहीं छोड़े, लेकिन मराठे जो थे उन्होंने बहुत बड़ा इम्पैक्ट डाला इंडिया की पॉलिटिक्स पे। ओके, और कम से कम सौ साल तक। ओके, तो मराठा राज्य का जो इम्पोर्टेंस है वो इसी में है कि इन्होंने नॉर्थ में आकर के बहुत इम्पैक्ट किया है ना। इतना इम्पैक्ट कि जब पानीपत का थर्ड युद्ध इन्होंने लड़ा था अहमद शाह अब्दाली से, तो उस समय जो दिल्ली का बादशाह था वो तो कोई और था, शाह आलम बादशाह था, और जबकि लड़ाई ये लड़ रहे थे आकर के। ओके, तो इससे आप लगा सकते हैं। तो मराठों का महत्व बहुत ज़्यादा है, सेकंड पावर है सिर्फ साउथ की ऐसी जिसने कि नॉर्थ की पॉलिटिक्स में बहुत ही सक्सेसफुली दखल दिया। और इनके उदय के पीछे कई सारी चीज़ें मानी जाती हैं। नंबर एक तो यही माना जाता है कि भक्ति जो आंदोलन था इंडिया में उसकी देन माना जाता है, क्योंकि वहाँ कई सारे बड़े-बड़े संत पैदा हुए महाराष्ट्र में, जिन्होंने की भक्ति का जो आंदोलन था वो बहुत जोर शोर से आगे बढ़ाया। नामदेव, एकनाथ, समर्थ रामदास जैसे बड़े-बड़े नाम हुए जिन्होंने कि वहाँ के लोगों को एकजुट कर दिया। दूसरे वहाँ के जो हालात थे, जो ज्योग्राफिकल कंडीशंस हैं वो ऐसी थी और वहाँ सर्वाइव करना इतना मुश्किल था कि वहाँ के लोग बहुत ही हार्ड फिजिक वाले होते थे, फिजिकली बहुत ही स्ट्रांग होते थे, मेंटली स्ट्रांग होते थे, और टफ कंडीशंस में रहने की वजह से ही उनकी जो मेंटल टफनेस है वो बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती थी। और छोटे से छोटे दाने के लिए भी, छोटे आ, मतलब छोटी-छोटी चीज़ों के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ता था, जिससे बहुत संघर्षशील हो गए थे। तो इससे मराठों का एक करेक्टर बन करके आया और वो करेक्टर फिर मराठों में आपको दिखाई देता है हिस्ट्री में। ओके, तो शिवाजी इनके पहले लीडर थे, इम्पैक्टफुल। शिवाजी के पिताजी का नाम शाहजी था और जीजाबाई इनकी मदर का नाम था। इनका जन्म 1627 में हुआ था और इनकी डेथ 1680 में होती है। ओके, अप्रैल 10 1627 में इनका जन्म हुआ और शिवनेरी के किले में इनका जन्म हुआ था और वहाँ पे शिवनेरी देवी का मंदिर था, उन्हीं के नाम पे माना जाता है कि इनका नाम शिवाजी रखा गया। इनकी माँ जो थी बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी और इनको बचपन से ही वो बहादुर लोगों की कहानियाँ सुनाती थी, महान लोगों की कहानियाँ सुनाती थी और ये माना जाता है कि उन कहानियों से ही शिवाजी का एक करेक्टर बन के आया।
और उन्होंने भी कुछ हीरोइक करने का ठान लिया। इनके गुरु का नाम समर्थ रामदास माना जाता है। राज तिलक इनका 1674 में हुआ। एक लंबे स्ट्रगल के बाद इन्होंने 1674 में राज तिलक करवाया था अपना। और जैसे कि हमने कहा 1680 में इनकी डेथ हो जाती है, तो एक छत्रपति के तौर पे इन्होंने सिर्फ छः साल के समथिंग राज किया। ओके, इनके जो जीवन की मेन घटनाएँ हैं वो चार पाँच मेन घटनाएँ देख लेते हैं। पहली है इनकी अफजल खां के साथ भिड़ंत। 1659 में बीजापुर के जो सुल्तान थे वो इनकी एक्टिविटीज से बहुत तंग आ गए थे और इसीलिए इनको जिंदा या मुर्दा ले जाने के लिए अफजल खां को भेजा। अफजल खां बहुत ही लंबा चौड़ा व्यक्ति था और उसके मुकाबले में शिवाजी जो थे वो बहुत छोटे कद के थे और वो इसलिए अपनी ताकत के दम्भ में था, उसे लगता था कि मैं इनको तो किसी भी तरह से मार दूँगा। तो जब इनको घेराबंदी कर ली इनके किले की, तो इन्होंने उसके पास एक मीडिएटर भेजा और मीडिएटर के द्वारा ये तय हुआ कि भाई दो पे दो मिल लेते हैं, दो या तीन लोगों के साथ बस, एक दो पर्सनल गार्ड तुम लाओ, एक दो पर्सनल गार्ड हम लाते हैं और मिल लेते हैं, बात करते हैं। ओके, बात करने के प्रोसेस में ही अफजल खान ने इनसे गले मिलने को कहा। इनको उसके इरादों की भनक पहले से थी, इसलिए अपने कपड़ों में बगनक छुपा के लेके गए थे। ओके, और जब उसने अपनी बाहों में कस के इनको क्षति पहुंचाने की कोशिश की, इनको मारने की कोशिश की, तो इन्होंने तुरंत ही अपना बगनक निकाल के उसका पेट फाड़ दिया था, उसकी पीठ फाड़ दी थी, ऐसा कहा जाता है। और अफजल खां की वहीं डेथ हो जाती है। उसके बाद इन्होंने फिर आ, साउथ में और अपनी एक्टिविटी शुरू कर दी और इनकी एक्टिविटीज़ से फिर जो था औरंगज़ेब तंग आ गया और इनको डील करने के लिए उसने शाइस्ता खां को भेजा। शाइस्ता खां औरंगज़ेब का मामा भी था। ओके, साउथ का गवर्नर बनाया उसको और औरंगज़ेब का मामा था और शाइस्ता खां भी एक सीजन कैंपेनर था और वो बड़ी ही सरलता से आगे बढ़ता गया और जो जहाँ जहाँ उसे मराठों से सामना करना पड़ा उनको बड़ी आसानी से, मतलब भले से टफनेस थी, खैर फाइट तो अच्छी थी, चैलेंज अच्छे किए, लेकिन फिर भी वो जीतता गया क्योंकि उसके पास बहुत ज़्यादा बड़ी आर्मी थी। देखिए, आप मराठों के रिसोर्सेज को उस समय के मरा मुगल एम्पायर के रिसोर्सेज से कंपेयर नहीं कर सकते। ओके, इसलिए शाइस्ता खां आगे बढ़ता जा रहा था। आगे बढ़ते बढ़ते वो पूना पहुँच गया और पूना में उसने अपना कैंप लगा दिया 1663 में। ओके, शिवाजी को पता था कि अगर इसको रोकना है तो कुछ ना कुछ हट के करना पड़ेगा, इसीलिए वो एक आउट ऑफ बॉक्स आइडिया लेकर के आए जो कि उनके साहस को दिखाता है। ओके, उनके वो किस लेवल के साहसी व्यक्ति थे, कितने आ, मतलब हम कह सकते हैं वीर थे, निडर थे, ये देखने वाली बात है इस एग्जाम्पल से। ओके, वो और एक परमिशन लेते हैं इन लोगों से कि हम एक बारात निकालने वाले हैं, बारात की परमिशन लेते हैं 500 लोगों के लिए।
ओके, और 500 लोगों के रूप में अपने जो माहिर उनके सिपाही थे उनको ले जाते हैं और खुद पालकी में बैठ जाते हैं। ओके, और जब वो देखते हैं कि अब जो है शाइस्ता खां के महल के आसपास हैं हम, तभी वो एकदम से हथियार लेकर के हमला कर देते हैं। और हमला इतना ज़बरदस्त होता है कि ये माना जाता है कि अब शाइस्ता खां के बेटों को, एक या दो बेटों को मार भी दिया जाता है और खुद शाइस्ता खां मुश्किल से जान बचा के भागता है। और खिड़की से जब वो भाग रहा था कूद करके, तब उस पर शिवाजी ने हमला जब किया था तो उसकी भी तीन उंगलियाँ कट गई थी, ये माना जाता है। ओके, तो इस हमले से शाइस्ता खां और ख़ासतौर से मुग़ल सल्तनत को उसकी जो धाक थी उसको बहुत सदमा लगता है, उसको बहुत झटका लगता है। इसीलिए औरंगज़ेब शाइस्ता खां का वहाँ से तुरंत ट्रांसफ़र कर देता है और उसको बंगाल का गवर्नर बना के बंगाल भेज देता है। ओके, और अब शिवाजी को डील करने के लिए वो भेजता है जय सिंह को। ओके, जय सिंह भी एक सीजन कैंपेनर थे और दूसरी चीज़ उन्होंने शाइस्ता खां की गलतियों से सीखा और वे फिर प्रेशर बनाने में कामयाब हो जाते हैं। इस बीच सूरत की लूट करते हैं शिवाजी। सूरत जो कि गुजरात में है और बहुत ही संपन्न सिटी था, उसकी लूट करते हैं, जिससे कि MUGHALS और भी ज़्यादा चढ़ जाते हैं और अपनी एक्टिविटीज़ इनको कर्ब करने की तेज़ कर देते हैं। इसलिए जयसिंह को भेजा जाता है। जयसिंह बहुत ही अच्छे से घेराबंदी करते हैं और एक माहिर कूटनीतिज्ञ होने के नाते इनसे बिना लड़े इन्हें एक संधि साइन करने के लिए राज़ी कर लेते हैं, जिसको कि पुरंदर की संधि कहा जाता है। ओके, पुरंदर की संधि बहुत ही फेमस है। 1665 में पुरंदर की संधि साइन की जाती है और इसके द्वारा अपने बहुत सारे किले, 23 किले मुगलों को दे दिए जाते हैं शिवाजी के द्वारा। ओके, और उनकी सेवा में जाने का भी पर्सनली औरंगज़ेब से मिलने का भी वायदा करते हैं और जाते हैं जय सिंह के साथ। लेकिन वहाँ धोखे से उनको कैद कर लिया जाता है और वहाँ से वो फिर अपनी चालाकी से खैर बच निकलते हैं। काफ़ी दिनों वहाँ कैद रहते हैं, लेकिन फिर माना जाता है कि वो वो औरंगज़ेब से कहते थे कि साहब मैं दान करने का जो हूँ इच्छुक हूँ, दान करता रहता हूँ लोगों को, तो इसलिए मैं, मुझे यहाँ भी दान करने की आदत परमिशन दी जाए। वो दान करने के बहाने से ऐसे ही कि एक टोकरी में बैठ करके वहाँ से निकल जाते हैं, वापस अपने देश पहुँचते हैं और वहाँ जा कर के फिर अपने आप को राज तिलक करवाते हैं। ओके, ये माना जाता है अष्टप्रधान नाम की इनकी एक काउंसिल थी, जो मुख्य मुख्यमंत्री थे उनको मिला करके अष्टप्रधान बनती थी।
और इनकी सलाह से ही ये सारे काम किया करते थे। 1680 में जब मृत्यु हो जाती है इनकी तो उसके बाद उनके बेटे संभाजी राजकाज संभालते हैं। हालाँकि संभाजी शिवाजी के आसपास भी नहीं थे सिंसेरिटी में, इसलिए 1689 में उनको भी औरंगज़ेब पकड़ करके मरवा देता है। उसके बाद राजा राम कमान संभालते हैं और अगले 11 साल तक सत्रह सौ नवासी, सोलह सौ नवासी से और 1700 तक राजा राम अच्छी तरह से स्ट्रगल करते हैं, लेकिन फिर वही मुग़लों के असेट्स जो थे, मुग़लों की जो रिसोर्सेज थे वो बहुत ज़्यादा थे इनके मुकाबले में, और राजा राम भी 1700 में मारे जाते हैं। फिर स्ट्रगल की जिम्मेदारी ताराबाई के ऊपर आ जाती है। ताराबाई राजा राम के बेटे शिवाजी सेकंड को रूलर डिक्लेयर कर देती है, छत्रपति डिक्लेयर कर देती हैं और ख़ुद उसकी संरक्षक बन जाती हैं। और ताराबाई अगले सात साल तक बड़ी सफलता से, बड़ी कामयाबी के साथ रूल करती हैं और आज भी उनको मराठों में बड़े सम्मान से देखा जाता है। ओके, लेकिन फिर 1707 में शाहू जो है उसको रिलीज़ कर दिया, शाहू को रिलीज़ कर दिया जाता है क्योंकि 1707 में डेथ हो जाती है औरंगजेब की। औरंगजेब के बाद जो नए बादशाह बनते हैं बहादुर शाह फर्स्ट, उनके द्वारा शाहू को रिलीज़ कर दिया जाता है और ये उनकी टैक्टिकल चाल थी। ओके, तो इनको रिलीज़ कर दिया जाता है। इनके जाते ही वहाँ आपस में मराठों में थोड़ा संघर्ष होता है और शाहू आखिरकार कामयाब होते हैं छत्रपति बनने में। ओके, और पेशवा सॉरी ये सत्रह सौ उनचास पचास तक यही पेशवा रहते हैं और इनकी डेथ के बाद फिर जो छत्रपति हैं उनका रूल लगभग ख़त्म हो जाता है, प्रैक्टिकली उनका इम्पोर्टेंस ख़त्म हो जाता है और सारी पावर पेशवा के हाथों में आ जाती है। पहले पेशवा जो थे बालाजी विश्वनाथ थे, जो कि शाहू नहीं बनाया था, जिनको 1713 में उनको बनाया और 1713 से 1720 तक वे पेशवा रहे। पेशवाओं का रोल जो है मराठा साम्राज्य में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, हम अगर ये कहें कि छत्रपति शिवाजी के बाद अगर पे मराठों को इस स्तर पे लेके गए कोई तो वो पेशवा थे, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। ओके, तो पेशवा लोग जो थे वो उन्होंने बहुत काम किया। 1713 से 1720 तक बालाजी विश्वनाथ पहले पेशवा थे और इनके बाद इनके पुत्र बाजीराव फर्स्ट दूसरे पेशवा बने, जो कि 1720 से 1740 तक रहे। यही बाजीराव फर्स्ट हैं जिनकी लाइफ पे की मूवी बनी थी, जिसमें लीड एक्टर जो किया था, लीड एक्टर जो एक्टर जो थे वो आपके रणवीर सिंह थे। ओके, रणवीर सिंह ने इनका रोल किया है। ओके, बाजीराव फर्स्ट का। इनके बाद इनके बेटे बालाजी बाजीराव बने, जो तीसरे छत्रपति तीसरे पेशवा थे और 1740 से 1761 तक रहे। 1761 में जब पानीपत का थर्ड बैटल होता है तो यही बालाजी बाजीराव होते हैं और इनका एक बेटा ही उनके साथ जाता है भाऊ राव सदाशिवराव भाऊ के साथ, और वो वहाँ शहीद हो जाता है। ओके, ये माना जाता है कि उसी सदमे में बालाजी बाजीराव बीमार पड़ जाते हैं और कुछ ही दिनों में इनकी डेथ हो जाती है। इसके बाद जो लास्ट पेशवा हैं बस वही इंपॉर्टेंट हैं, और बाजीराव सेकंड उनका नाम था, और वो भी सिर्फ इसलिए इंपॉर्टेंट माने जाते हैं कि उनके टाइम से पेशवाई ख़त्म हो गई थी। 1818 में तीसरा एंग्लो मराठा वॉर होता है 1818 में, और उसके बाद वो मराठे उसमें हार जाते हैं और इसके साथ ही पेशवाई ख़त्म कर दी जाती है, और नाम के लिए एक और छत्रपति को बना दिया जाता है, प्रताप सिंह को। ओके, उन्हें छत्रपति बना दिया जाता है और पेशवाई पूरी तरह से ख़त्म कर दी जाती है। उनकी जगह पे जो बच्चे थे ये बाजीराव, इनको पेंशन दे करके कानपुर भेज दिया जाता है। ओके, इन्हीं के वंशज हैं जो स्वतंत्रता आंदोलन में नाना साहेब दत्तक पुत्र जो लीड करेंगे। ओके, पानीपत का थर्ड बैटल मराठों की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे हम पहले भी कह चुके हैं। ये माना जाता है कि बहुत बड़े लेवल पे क्षति हुई थी मराठों को, और इस क्षति से उभरने में उन्हें कम से कम 10-12 साल लग गए थे। ओके, हालाँकि ये उनका जीवट था, ये उनकी स्पिरिट्स थी, ये उनका डिटर्मिनेशन था कि जिससे कि वो उस सदमे से उबर पाए। That was all about this video. See you in the next one, जिसमें कि हम स्टडी करेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी और उसके राइज और उसके जो इफ़ेक्ट थे इंडिया पे उनके बारे में, जो कि हमारा इस सीरीज़ का लास्ट वीडियो भी होगा। तो keep studying, keep learning and keep growing. See you in the next video. Till then, bye.